Hello friends, welcome to my channel. आज हम करेंगे IC zero one means principle of insurance का Crash Course Part 2। इसमें सभी क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इन्हें आपने ध्यान से करना है। और एक बहुत ज़रूरी बात, जो क्वेश्चंस में कॉन्सेप्ट समझाए गए हैं उन्हें आपने ध्यान से करना है, क्योंकि देखिए कॉन्सेप्ट सेम रहते हैं, क्वेश्चंस की लैंग्वेज चेंज हो जाती है, तो इसलिए कॉन्सेप्ट्स को आपने ध्यान से करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। Which of the following term matches closest with foreclosure? अब देखिए इसमें नीचे कुछ टर्म्स दी गई हैं और आपको चुनना है कि कौन सी ऐसी टर्म है जो कि फोरक्लोजर के साथ मैच करती है। तो देखिए इसके साथ मैच करने के लिए पहले आपको फोरक्लोजर का मतलब पता होना चाहिए। देखिए फोरक्लोजर का मतलब होता है कि अगर कोई पॉलिसी का प्रीमियम नहीं भरा गया, काफ़ी टाइम से वो बंद पड़ी हुई है, तो ऐसी पॉलिसी को फोरक्लोजर कहा जा सकता है। तो ऑप्शंस हैं surrender value, nominee, death claim और मैच्योरिटी क्लेम। तो देखिए फोरक्लोजर, जैसे कि हमने अभी बात की कि अगर पॉलिसी जो है वो बंद पड़ी है काफ़ी समय से, तो नॉमिनी, डेथ क्लेम या फिर मैच्योरिटी क्लेम का तो उससे कोई कनेक्शन नहीं है। इससे जो वर्ड मैच कर सकता है वो है सरेंडर वैल्यू, क्योंकि अगर पॉलिसी जो है, अ, मान लीजिए दो साल से ज़्यादा चली है, ठीक है, और उसको उसके बाद फिर वो बंद हो गई, मीन्स जो प्रीमियम था वो उसका जमा नहीं करवाया गया, तो उस पॉलिसी को सरेंडर करवाया जा सकता है, है ना। तो सरेंडर वैल्यू जो है वो फोरक्लोजर के साथ जो है क्लोजली रिलेटेड टर्म, अ, इस क्वेश्चन में बैठ रही है, तो इसलिए इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए। चलिए अब है आपका next question, find out which of the given statement is incorrect. अब देखिए नीचे कुछ स्टेटमेंट्स दी गई हैं और आपको चुनना है कि कौन सी स्टेटमेंट है जो कि गलत है। चलिए देखते हैं। An organisation must have a purpose. अब इस, अ, स्टेटमेंट का मतलब है कि कोई भी जो ऑर्गेनाइजेशन है उसका कोई ना कोई पर्स-, पर्पस जो है वो होना चाहिए। देखिए ऑब्वियस सी बात है, अगर कोई डिपार्टमेंट, कोई ऑर्गेनाइजेशन खुली है तो वो किसी कारणवश ही खुली है, है ना। तो वो मतलब कोई काम है जो वो कर रही है, तो कोई ना कोई पर्पस जो है वो हर एक ऑर्गेनाइजेशन का होना आवश्यक है। दूसरी स्टेटमेंट में कहा गया है an organisation is identified by its action. किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को हम उसके एक्शन मीन्स वो क्या काम करते हैं उसके द्वारा ही जानते हैं, ये भी बात सही है। नेक्स्ट है an organisation is identified by building it occupies. किसी भी ऑर्गेनाइजेशन की जो पहचान है वो किससे है, जिस बिल्डिंग में वो ऑर्गेनाइजेशन है। और लास्ट ऑप्शन है An organisation can own assets. कोई भी ऑर्गेनाइजेशन जो है वो असेट्स जो है खरीद सकती है, ओन कर सकती है। तो देखिए इनमें जो आपकी थर्ड ऑप्शन है, मीन्स के ऑर्गेनाइजेशन को उस बिल्डिंग से पहचाना जाता है जहाँ पर वो है, तो ये वाली इनकरेक्ट आएगी। बाकी जो आपकी ए, बी और डी ऑप्शन है ये सारी सही हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option C. Next question is find out which of the given statement is incorrect. अब देखिए इस क्वेश्चन में भी कहा गया है कि आपको जो नीचे, अ, दी गई हैं ऑप्शंस उनमें से गलत वाली चुननी है। तो पहली ऑप्शन है accounts department has to monitor cash flow from subordinate offices. तो अकाउंट डिपार्टमेंट जो होता है उसे चेक करना होता है कि जो सबॉर्डिनेट ऑफिसेज हैं उनमें कैश फ्लो कैसे हो रहा है, मीन्स उस पर मॉनिटर रखना होता है। तो ये बात तो सही है। नेक्स्ट है marketing department has to monitor business inflow. तो मार्केटिंग डिपार्टमेंट का क्या काम है कि बिजनेस के इनफ्लो पर मॉनिटर करना, उसको चेक करते रहना कितना बिजनेस हो रहा है। नेक्स्ट है marketing department has to monitor performance of agents. तो मार्केटिंग डिपार्टमेंट को ये भी मॉनिटर करना पड़ता है, चेक करते रहना पड़ता है कि एजेंट्स की परफॉर्मेंस क्या है, ये भी बात सही है। और लास्ट ऑप्शन जो है इसमें कहा गया है कि actuarial department is responsible for settling the death claims. देखिए ये वाली जो स्टेटमेंट है ये इनकरेक्ट है, क्योंकि जो एक्चुरियल डिपार्टमेंट रहता है उनका काम जो होता है वो पॉलिसीज़ को डिज़ाइन करना, उनके प्रीमियम्स कैलकुलेट करना ये रहता है। तो उनका काम जो है डेथ क्लेम्स को सेटल करना नहीं रहता है, उसके लिए क्लेम डिपार्टमेंट अलग से होता है। तो इनकरेक्ट जो स्टेटमेंट है वो ऑप्शन डी आएगी। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है which of the following terms is dissimilar to other terms. और टर्म्स दी गई हैं whole life insurance policy, money back insurance policy, term insurance और यूनिट लिंक्ड insurance पॉलिसी। देखिए इनमें जो आपकी ए, बी और सी ऑप्शन है, means whole life policy, then money back policy और टर्म insurance, ये तीनों ही ट्रेडिशनल insurance प्लान्स हैं। पर जो आपकी ऑप्शन डी है जिसमें दिया गया है यूलिप, या जिसे हम फुल फॉर्म में कहते हैं यूनिट लिंक्ड insurance प्लान भी कह देते हैं, पॉलिसी भी कह देते हैं, ये नॉन ट्रेडिशनल insurance प्लान की कैटेगरी में आता है। इसलिए जो आपकी ऑप्शन डी है ये डिसिमिलर ऑप्शन हो जाएगी। तो इसका आंसर है option D. Now the next question is which of the following terms is dissimilar to the other terms, uh, in context to the death claims in life insurance. अब देखिए इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि अगर हम, uh, डेथ क्लेम, uh, लाइफ insurance में बात करें डेथ क्लेम से रिलेटेड, तो कौन सी टर्म है जो कि डिफरेंट हो जाएगी बाकी टर्म्स के कंपैरेटिवली। ऑप्शंस हैं early claim, non early claim, Foreclosure and deeds of the assignment. अब देखिए इस क्वेश्चन में जो डिसिमिलर टर्म है वो है फोरक्लोजर, क्योंकि हम अभी पीछे क्वेश्चन में पढ़ के आए हैं फोरक्लोजर का मतलब होता है कि अगर जो कोई भी पॉलिसी है बंद पड़ी हुई पॉलिसी को फोरक्लोजर कहा जाता है। तो यहाँ पर जो ऑप्शंस दी गई हैं देखिए early claim, early death claim भी जिसे कहा जाता है, इसका मतलब होता है कि अगर पॉलिसी करवाने के तीन साल से पहले पहले किसी व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है तो उसके जो क्लेम को अर्ली डेथ क्लेम कहा जाता है। और नॉन अर्ली का मतलब होता है कि अगर तीन साल के बाद पॉलिसी करवाने के तीन साल के बाद पॉलिसी होल्डर की मृत्यु होती है तो वो जो क्लेम है वो नॉन अर्ली क्लेम्स में चले जाते हैं। जबकि जो डीड्स ऑफ असाइनमेंट है इसका मतलब होता है कि जो पॉलिसी है वो किसे असाइन की गई है उसकी जानकारी, है ना। तो जो फोरक्लोजर टर्म है इसका डेथ क्लेम से कोई भी कनेक्शन नहीं है, तो इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option C. Now the next question is, as per structured formula under the Motor Vehicle Act victims of fatal injuries are paid compensation on the basis of. अब देखिए इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि जो मोटर व्हीकल एक्ट है उसके हिसाब से अगर आ, कोई भी एक्सीडेंट हो जाता है उसमें जो विक्टम है जिसे चोट लगी है उसको जो इंजरीज़ हैं, मतलब जो उसे चोटें वगैरह लगी हैं, उसे जो कंपनसेशन दिया जाएगा वो किसके हिसाब से दिया जाएगा। तो देखिए ऑप्शंस हैं age and sex, age and number of dependents, income and size of family, और लास्ट ऑप्शन दी गई है एज एंड इनकम। तो देखिए इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन डी है, क्योंकि एज और सेक्स इसके हिसाब से तो कंसीडर नहीं होगा कि भाई क्या आयु है और आ, कौन से जेंडर के हैं वो, मीन्स मेल है या फीमेल है। नेक्स्ट ऑप्शन में कहा गया है age and number of dependents, means उस व्यक्ति की एज क्या है और उस पर कितने व्यक्ति जो हैं वो डिपेंडेंट हैं। और तीसरी ऑप्शन में कहा गया है कि income and size of family, अब ये भी रिलेट नहीं करेगा। पर देखिए जो लास्ट ऑप्शन है एज एंड इनकम, ये कंसीडर किया जाता है मोटर व्हीकल एक्ट का जो फॉर्मूला है उसके हिसाब से कंपनसेशन के लिए कि भाई उस व्यक्ति की एज क्या है और वो कितना पैसा कमा रहा है, इसके अकॉर्डिंग चेक किया जाता है और कंपनसेशन जो है वो दिया जाता है। तो इसलिए इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन डी होगा। Now the next question is, as per insurance act every insurer has to pay at the end of financial year. अब इस क्वेश्चन में कहा गया है कि insurance एक्ट, देखिए insurance एक्ट जो हमारा है उन्नीस सौ अठतीस, उसके हिसाब से हर एक इंश्योरर, इंश्योरर का मतलब होता है insurance कंपनी, तो हर एक इंश्योरर या फिर insurance कंपनी को फाइनेंशियल ईयर के एंड में क्या प्रिपेयर करना होता है। तो ऑप्शंस दी गई हैं balance sheet, profit and loss account, revenue account for each class of business and last option दी गई है ऑल ऑफ अबव। तो देखिए हर एक insurance कंपनी को फाइनेंशियल ईयर के एंड में बैलेंस शीट भी प्रिपेयर करनी होती है, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को भी मेंटेन करके रखना होता है, रेवेन्यू अकाउंट हर एक insurance बिजनेस के लिए भी बना के रखना पड़ता है। तो इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर आएगा option D means all of above. Now the next question is the third party administrator's role mainly involves. देखिए थर्ड पार्टी एडमिनिस्ट्रेटर जिसे हम टीपीए भी कहते हैं उसका रोल पूछा गया है। ऑप्शंस चेक करते हैं। Canvassing the business for the insurer means insurer के लिए एक बिजनेस का कैनवस तैयार करना, पूरा खाका तैयार करना। Issuing the documents on the behalf of insurer, insurer के बिहाफ पे डॉक्यूमेंट्स को इशू करना। Arranging for री insurance, री insurance को अरेंज करवाना। देखिए री insurance का मतलब क्या होता है, जब insurance के ऊपर insurance करवाई जाती है, या फिर एग्जाम्पल के तौर पे समझ लीजिए जब insurance कंपनी अपनी insurance करवाती है ना तो उसे री insurance कहा जाता है। और आपको ये भी याद रखना है कि इंडिया में सिर्फ एक ही री insurance है जो है जी आई सी, ठीक है, जिसकी फुल फॉर्म होती है general insurance corporation of India. वही इंडिया का एक इकलौता री इंश्योरर है या फिर री insurance कंपनी है। और लास्ट ऑप्शन दी गई है checking and paying the insurance claim, means जो insurance के क्लेम्स आए हुए हैं उन्हें चेक करना और पे करना। तो देखिए जो थर्ड पार्टी एडमिनिस्ट्रेटर है ना उसका काम होता है ऑप्शन डी, मीन्स जो insurance के क्लेम आए हुए हैं उनको चेक करना और पे करवाना, बाकी सारे काम टीपीए के नहीं होते हैं। तो इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर आएगा option D. Now the next question is time policies relate to. अब देखिए एक टाइम पॉलिसीज होती हैं एक प्रकार की, अब इन्होंने ऑप्शंस दिए हैं और आपको चेक करना है कि टाइम पॉलिसी जो है ना वो किससे रिलेट करती है। ऑप्शंस हैं fire insurance, hull insurance, personal accidental insurance, workman compensation insurance. तो देखिए ये जो टाइम पॉलिसी है ना ये हल insurance से रिलेट करती है, तो इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर आएगा ऑप्शन बी। तो देखिए ये बच्चों जो टाइम पॉलिसी होती है ना ये एक प्रकार की मराइन insurance से रिलेटेड पॉलिसी होती है। अब इसमें जो हमने हल insurance वर्ड किया, हल का मतलब हिंदी में होता है पतवार, तो जो मराइन insurance होती है ना, पानी वाले जहाज़, उनकी insurance वगैरह, ये क्वेश्चन उससे रिलेट कर रहा है। तो आपने याद रखना है टाइम पॉलिसी जो है वो किससे रिलेट करेगी, हल insurance से। चलिए अब नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन है, which clause specifies the perils insured in scheduled form of the policy.
अब देखिए नीचे ना कुछ क्लॉजेस दी गई हैं और आपको चुनना है कि वो कौन सी क्लॉज है जो कि एक पॉलिसी में पेरिल्स, पेरिल्स क्या होता है? पेरिल होता है जोखिम, जोखिम होता है जो कि रिस्क को बढ़ा देता है। मीन्स वैसे रिलेटेड टर्म ही है, मीन्स पेरिल है जो कि क्या करेगा, अगर कोई रिस्क है ना उसको इंक्रीज कर देगा, उसे पेरिल कहा जाता है। तो अब इन्होंने क्वेश्चन में यही पूछा है कि आपको वो क्लॉज चुननी है जो कि पेरिल से रिलेट कर रही है या पेरिल को स्पेसिफाई कर रही है किसी भी एक पॉलिसी में। तो ऑप्शंस हैं permeable clause, recital clause, operative clause और कंसीडरेशन क्लॉज। अब देखिए जो पेरिल से रिलेटेड टर्म आ रही है यहाँ पे या क्लॉज आ रही है वो है आपकी ऑपरेटिव क्लॉज। तो याद रखना है option C is the right answer. Now the next question is which of the following types of insurance is mandatory. आपको नीचे कुछ insurance के नाम दिए गए हैं और आपको चुनना है कि कौन सी ऐसी insurance है जो कि आवश्यक है। आ, ये क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जा सकता है कि भारत देश में कौन सी insurance जो है वो मैंडेटरी है, ज़रूरी है, करवानी ही पड़ती है। तो ऑप्शंस हैं motor third party liability, then personal accidental insurance, product liability, professional liability. देखिए इसमें जो ऑप्शन ए है ना, motor third party legal liability भी इसे कह दिया जाता है, तो ये insurance हमारे देश में मैंडेटरी है, करवानी ही पड़ती है। तो याद रहेगा ना, मोटर थर्ड पार्टी लायबिलिटी जो insurance है that is mandatory in India. Option A is the right answer. Now the next question is the minimum paid up capital required for general insurance company is rupees dash. अब देखिए एक जनरल insurance कंपनी को जो मिनिमम पेड अप कैपिटल चाहिए वो कितना होना चाहिए। मीन्स जब भी कोई जनरल insurance कंपनी खुलती है, मीन्स कोई किसी ने जनरल insurance कंपनी स्टार्ट की, तो जो मिनिमम पेड अप कैपिटल उसे शो करना पड़ता है या होना चाहिए उसके पास इतना पैसा। तो ऑप्शंस हैं 25 करोड़, 50 करोड़, 75 करोड़ और 100 करोड़। तो मिनिमम पेड अप कैपिटल जो है वो कितना होना चाहिए? ऑप्शन डी 100 करोड़। अब है next question, in hit and run cases claims are settled from. अब देखिए जो हिट एंड रन केसेस होते हैं जिसमें क्या है कि किसी गाड़ी ने किसी को हिट किया, एक्सीडेंट कर दिया और फिर भाग गया, है ना। तो ऐसे केसेस में जो क्लेम्स हैं वो कैसे सेटल किए जाते हैं? ऑप्शंस हैं Solatium fund, IRDAI contingency fund, insurance company reserves and motor third party pool. तो देखिए हिट एंड रन केसेस में जो क्लेम्स सेटल किए जाते हैं या फिर विक्टिम को जो क्लेम दिया जाता है वो सोलेशियम फंड के थ्रू दिया जाता है। देखिए सोलेशियम फंड जो है ये एक प्रकार का फंड क्रिएट किया गया है जिसमें कि हिट एंड रन केसेस में, क्योंकि अब उसमें तो पता नहीं है कि कौन मार गया है, है ना, पता ही नहीं चला कि कौन था जिसने कि व्यक्ति को मार दिया, एक्सीडेंट कर दिया, क्योंकि वो तो भाग गया है। तो ऐसे विक्टम्स के लिए सोलेशियम फंड क्रिएट किया जाता है जिसमें कि उसको एक जो भी इंजरीज़ हैं और एक इमोशनल पेन है उससे उबरने के लिए वो फंड जो है वो दिया जाता है। इसे सोलेशियम फंड कहा जाता है। Now next question is, select the expanded form of FPA used in insurance. आपको एफपीए की फुल फॉर्म बतानी है। तो इसकी जो फुल फॉर्म होती है ना, याद ही रख लीजिए, फ्री ऑफ पर्टिकुलर एवरेज, ये होती है एफपीए की फुल फॉर्म। ढूंढिए कहाँ है option, option B is the right answer. चलिए अब है next question, select the expanded form of ALOP. अब इसमें भी अलोप जो वर्ड है insurance में ये यूज़ होता है, आपको इसकी फुल फॉर्म बतानी है। तो ये भी आपने याद रखना है कि एलोप की फुल फॉर्म है advance loss of profits insurance. तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। चलिए अब है आपका next question, which of the following terms matches closest with professional indemnity cover. आपको प्रोफेशनल इंडेमनिटी कवर से रिलेटेड जो टर्म है उसे बताना है कौन सी है। ऑप्शंस दी गई हैं hospitals, nursing home, insurance company, commercial bank और प्रैक्टिसिंग सर्जन्स। देखिए अब जो प्रोफेशनल इंडेमनिटी कवर है उससे ना तो हॉस्पिटल नर्सिंग होम मैच कर रहा है, ना insurance कंपनी और ना ही कमर्शियल बैंक्स। उससे जो रिलेटेड टर्म है वो है प्रैक्टिसिंग सर्जन्स, मीन्स ऐसे सर्जन्स जो कि प्रैक्टिस कर रहे हैं उन्हें प्रोफेशनल इंडेमनिटी कवर प्रोवाइडेड होता है जिस भी कंपनी या जिस भी ऑर्गेनाइजेशन के अंडर वो काम करते हैं। इसलिए last option, option D is the right answer. Next question है, insurance can not prevent the occurrence of risk but it provides for the dash. अब देखिए इस क्वेश्चन में कहा गया है कि जो insurance है ना ये रिस्क के होने को तो नहीं रोक सकती, मीन्स जो होना है वो तो हो के रहेगा, पर ये प्रोवाइड कर देती है डैश। अब क्या प्रोवाइड कर देती है?
ऑप्शंस हैं losses of the risk, occurrence of risk, chance of risk and none of these. अब देखिए जो losses of risk means risk से जो लॉस हुए हैं उन पर कंपनसेशन प्रोवाइड कर देती है, तो इसलिए ए ऑप्शन जो है वो राइट ऑप्शन है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है the document which embodies the contract in insurance is called as. अब देखिए आपको उस डॉक्यूमेंट का नाम बताना है जो कि insurance के कॉन्ट्रैक्ट का प्रूफ होता है। हमारे पास कौन सी ऐसी चीज़ है जो कि प्रूफ होगा कि हाँ जी हमारी insurance जो है इस insurance कंपनी से हमने करवाई हुई है। ऑप्शंस हैं security, policy, certificate and none of these. तो देखिए कौन सी चीज़ है insurance कॉन्ट्रैक्ट का प्रूफ, बिल्कुल सही, वो होती है पॉलिसी। तो option B is the right answer. Next question is dash principle in insurance means maximum truth. आपको उस प्रिंसिपल का नाम बताना है insurance में जिसका मतलब होता है पूर्ण रूप से सत्य। तो ऑप्शंस हैं subrogation, causa proxima, insurable interest और एब्रीमा फाइड्स। तो देखिए इसका आंसर है एब्रीमा फाइड्स, क्योंकि एब्रीमा फाइड का मतलब होता है पूरी तरह से सच बताना। और एब्रीमा फाइड का जो प्रिंसिपल होता है ना, ये इंश्योरर और इंश्योर्ड मतलब बीमा करने वाली कंपनी और, अ, जो बीमा जिसने करवाया है बीमित व्यक्ति, दोनों के लिए ही होता है। मीन्स, अ, बीमा कंपनी को भी अपनी जो भी सही बातें हैं, जो भी मतलब पॉलिसी से रिलेटेड सही टर्म्स हैं वो क्लियर करनी चाहिए, अ, बीमा करवाने वाले को, और जिस जो व्यक्ति बीमा करवा रहा है उसे भी अपने रिलेटेड जो भी ज़रूरी जानकारी है वो सही सही बीमा कंपनी को बतानी चाहिए। तो इस प्रिंसिपल को कहा जाता है ebrima fides. Now the next question is which of the following terms matches closest with composite policy. देखिए एक कॉम्पोजिट पॉलिसी होती है, आपको बताना है कि कौन सी टर्म उससे बहुत ज़्यादा क्लोजली मैच कर रही है। ऑप्शंस हैं shopkeepers insurance, Janata personal accidental insurance, critical care health insurance और मराइन कार्गो insurance. अब देखिए जो ऑप्शन बी, सी और डी है ये तो कॉम्पोजिट पॉलिसी से रिलेट नहीं कर रही है, इससे रिलेट कर रही है शॉपकीपर्स insurance, क्योंकि देखिए शॉपकीपर की जो insurance होती है एक प्रकार की, ये कॉम्पोजिट पॉलिसी के अंडर आती है। इसमें जो भी शॉपकीपर से रिलेटेड, अ, चीज़ें होती हैं, बहुत सारी चीज़ें उसमें कंसीडर की जाती हैं कि क्या-क्या उस पॉलिसी में, अ, अ, इंक्लूड करवाया जाएगा, तो इसलिए उसे कॉम्पोजिट पॉलिसी कहा जाता है। Option A is the right answer. Now the next question is members of the insurance advisory committee are drawn to represent the interest of different groups like. अब देखिए इस क्वेश्चन में कहा गया है कि जो insurance एडवाइजरी कमेटी रहती है उसके जो मेंबर्स हैं, है ना, तो वो, अ, जो मतलब अलग-अलग ग्रुप्स, अ, में बताना है आपको कि वो जो मेंबर्स हैं वो कौन-कौन आ जाएंगे, है ना। तो ऑप्शंस दी गई हैं surveyors, agents, advocates, commerce, transport, consumer fora, industry intermediaries, और लास्ट ऑप्शन दी गई है employees association in the insurance sector and agriculture. तो देखिए इसमें जो ऑप्शन बी, सी और जो लास्ट ऑप्शन है डी, ये तो मैच नहीं कर रही हैं, है ना। तो जो फर्स्ट ऑप्शन है सर्वेयर्स, एजेंट्स एंड एडवोकेट्स, ये इससे मैच कर रही है, तो ऑप्शन ए जो है वो राइट आंसर आ गया। Now the next question is a surveyor's role includes, ये जो सर्वेयर होता है इसका रोल क्या होता है। तो ऑप्शन दी गई हैं checking the admissibility of the loss, means loss जो हुआ है उसकी एडमिसिबिलिटी को चेक करना, क्वालिफिकेशन ऑफ द लॉस, कितना है लॉस ये चेक करना, giving the comments on the loss, loss पर कमेंट्स देना, उसको चेक करके बताना क्या हुआ है कैसे हुआ है। और लास्ट ऑप्शन दी गई है reporting the major losses to the IRDAI, means IRDAI को जो भी लॉसेस हुए हैं उनके बारे में रिपोर्ट तैयार करके देना, मीन्स मेजर लॉसेस की रिपोर्ट तैयार करके देना। तो यही सर्वेयर का काम होता है। Option D is the right answer. Now the next question is which of the following covers is dissimilar to the other options. तो ऑप्शंस हैं loss of passport, loss of profit, loss of checked in baggage and delay in receiving the checked in baggages. अब देखिए जो लॉस ऑफ पासपोर्ट, किसी का पासपोर्ट गुम हो गया या फिर बैगेज गुम हो गया है या फिर जो बैग आना था, बैगेज आना था उसको रिसीविंग में डिले हो रहा है, तो ये तो अलग टर्म्स हैं। पर जो लॉस ऑफ प्रॉफिट शब्द है ये insurance से रिलेट कर रहा है, इसलिए option B is the right answer, क्योंकि ये बाकी टर्म से रिलेटेड नहीं है, डिसिमिलर है। तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर आएगा। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following types of insurance is dissimilar to the other options. आपको बताना है कि कौन सी ऐसी insurance है जो बाकी insurance से अलग है। तो ऑप्शन दी गई हैं builders risk insurance, hut insurance, crop insurance and livestock insurance. अब देखिए इसमें ना जो डिफरेंट टर्म है वो ऑप्शन ए है, क्योंकि देखिए जो हट insurance है, क्रॉप insurance है और लाइव स्टॉक insurance है, ये सभी रिलेट कर रही हैं आ, कौन सी insurance जो कि हम कह सकते हैं फार्मर्स insurance से रिलेट कर रही हैं, है ना। हट मीन्स क्या हो गई, झोपड़ी की insurance, क्रॉप फसलों की insurance हो गई, लाइव स्टॉक का मतलब हो जाता है जो पालतू जीव जंतु होते हैं, भेड़ बकरियाँ वगैरह होती हैं, वो लाइव स्टॉक की कैटेगरी में आ जाती हैं ना। तो ये सारी तो किसानों से जो किसानों की insurance करवाई जाती है ना, तो उनसे रिलेटेड होगी। पर जो बिल्डर्स रिस्क insurance है ये डिफरेंट आ गई है ना, तो इसलिए ऑप्शन ए जो है वो राइट आंसर आएगा इस क्वेश्चन का। अब इसमें पूछा गया है which of the following term matches closest with the asbestosis. अब देखिए एस्बेस्टोसिस ना एक प्रकार की लंग डिजीज़ होती है और जो नीचे ऑप्शन दी गई है ना, आपको चुनना है कि कौन सी ऐसी टर्म है जो कि एस्बेस्टोसिस से क्लोजली मैच कर रही है। ऑप्शंस हैं products, pension, rough weather and workmen's compensation. अब देखिए देखिए प्रोडक्ट, पेंशन या फिर रफ वेदर, इसका तो एस्बेस्टोसिस से कोई भी कनेक्शन नहीं है, पर जो वर्कमैन कंपनसेशन है ना, ये इससे मैच कर सकती है, क्योंकि वर्कमैन कंपनसेशन एक प्रकार की insurance स्कीम होती है जिसमें काम करते हुए अगर व्यक्ति को उस काम की वजह से कोई प्रॉब्लम हो जाती है, इंजरी हो जाती है, बीमारी हो जाती है, तो उसे वर्कमैन कंपनसेशन एक्ट के अंडर जो है कंपनसेशन दिया जाता है। तो एस्बेस्टोसिस जो है, क्योंकि ये एक लंग डिजीज़ है, तो कई बार क्या होता है कि व्यक्ति जो है किसी ऐसी जगह पर काम कर रहा है कि उस जहाँ पर वो काम कर रहा है वहाँ का एटमॉस्फेयर ऐसा है कि जिसकी वजह से वो उसे डिजीज़ हो गई हो, है ना। तो ऐसे में वर्कमैन कंपनसेशन जो है उसे कंपनसेशन देने के लिए एक्ट के अंडर उसे वो कंपनसेशन दिया जाता है ना। तो इसलिए जो ऑप्शन डी है वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है।
Human life is the subject matter of a contract of dash. देखिए जो ह्यूमन लाइफ है मीन्स एक व्यक्ति का जो जीवन है, जब हम कॉन्ट्रैक्ट बनाते हैं तो उसे किस प्रकार के कॉन्ट्रैक्ट में कंसीडर किया जाएगा, ये इस क्वेश्चन में पूछा गया है। तो देखिए ऑप्शंस दी गई हैं life insurance, fire insurance, marine insurance और जनरल insurance. तो देखिए जो ह्यूमन लाइफ है ये सब्जेक्ट मैटर होगा लाइफ insurance के कॉन्ट्रैक्ट में, तो ऑप्शन ए जो है ये इसका सही आंसर आएगा। तो option A is the right answer. Next question में पूछा गया है motor insurance provides insurance cover to dash. आपको बताना है कि जो मोटर insurance होती है ना वो insurance कवर किसे प्रोवाइड करती है। ऑप्शन दी गई हैं private vehicles, commercial vehicles, motorcycles, all of above. तो देखिए मोटर insurance जो है ये insurance प्रोवाइड करती है जितनी भी मोटर गाड़ियाँ रहती हैं उन सभी को। तो ए, बी और सी तीनों ही ऑप्शंस आ जाएंगी सही, इसलिए इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी।
नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है Employees State Insurance Corporation was established in dash. आपको बताना है कि जो ये एम्प्लॉयज़ स्टेट Insurance कॉरपोरेशन है इसकी स्थापना कब हुई। ऑप्शंस हैं 1968, 1958, 1948 और 1988। तो देखिए इसका जो सही, अ, आंसर है, राइट आंसर है, वो है ऑप्शन सी, मीन्स 1948, मीन्स ईयर 1948 में एम्प्लॉयज़ स्टेट Insurance कॉरपोरेशन की स्थापना की गई। Option C is the right answer. अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है in insurance the risk is dash. Options दी गई हैं certain, uncertain, both A and B and none. देखिए insurance में जो रिस्क है वो अनसर्टेन है, पता नहीं कहाँ से कब उठकर कौन सी मुसीबत आ जाए, तो इसलिए option B is the right answer, uncertain. Now next question is marine insurance may cover the loss और डैमेज टू डैश। देखिए जो मराइन insurance रहती है ना, समुद्री जहाज़ों की जो insurance होती है उसे मराइन insurance कहा जाता है। अब इसमें पूछा गया है कि ये जो कवरेज देती हैं वो किस प्रकार के लॉस या डैमेज को कवरेज प्रोवाइड करती हैं। ऑप्शन दी गई हैं ship, cargo, any other subject of marine adventure and all of these. तो देखिए जो मराइन insurance है ना वो शिप, कार्गो या फिर और कोई मराइन, अ, एडवेंचर में जो, अ, यूज़ होती हैं, डिवाइसेस, तो उन सभी को मीन्स जो, अ, पानी में चलने वाले जितने भी वाहन हैं उन्हें ये insurance प्रोवाइड करती है। तो इसलिए ऑप्शन डी जो है इसका, अ, राइट आंसर आएगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है from the following which is not a miscellaneous insurance. आपको बताना है कि कौन सी ऐसी insurance है जो कि मिसलिनियस insurance नहीं है। ऑप्शंस दी गई हैं motor insurance, third party insurance, social insurance और बर्गलरी insurance. देखिए मोटर insurance के बारे में आप जानते हैं, गाड़ियों की जो हम insurance करवाते हैं उसे मोटर insurance कहते हैं। थर्ड पार्टी insurance नहीं आएगा यहाँ पे, ऑप्शंस में insurance दिया गया है। थर्ड पार्टी एडमिनिस्ट्रेटर होता है जो कि हेल्थ insurance में एक बड़ा रोल प्ले करता है। बर्गलरी insurance होती है जो कि चोरी से बचने के लिए insurance करवाई जाती है। पर देखिए जो सोशल insurance है ना ये कोई मिसलिनियस insurance के एग्जाम्पल में नहीं आएगी, ऐसे ही मतलब ये कॉमन एक insurance नहीं है। तो, अ, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन सी है। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है marine insurance is for 1 year और फॉर अ स्पेसिफाइड डैश।
देखिए, जो मराइन insurance है उसके रिलेटेड ये क्वेश्चन है। इन्होंने पूछा है कि जो मराइन insurance है ये है एक साल के लिए या फिर फॉर अ स्पेसिफाइड डैश, मतलब या तो ये एक साल के लिए होगा कॉन्ट्रैक्ट या फिर एक स्पेसिफाइड डैश बताना है, रिक्त स्थान में भरना है, क्या आएगा यहाँ पे। ऑप्शन दी गई हैं voyage, year, loss and none. देखिए वॉयज का मतलब होता है यात्रा, ईयर हो गया साल, लॉस हो गया नुकसान। तो देखिए जो मराइन insurance है ना, या तो ये एक साल के लिए की जाएगी या फिर कोई पर्टिकुलर यात्रा है, है ना, अब वो कितने समय की है ये डिपेंड करेगा, तो उसके लिए ये मराइन insurance की जाती है। मीन्स या तो एक साल के लिए या फिर एक पर्टिकुलर यात्रा के लिए इसे करवाया जाता है। तो option A means voyage is the right answer, ये इसके ब्लैंक में आ जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है from the following which is delay और पावर ऑफ IRDAI। आपको बताना है कि जो नीचे ऑप्शंस दी गई हैं इनमें से IRDAI की पावर्स में क्या आएगा। ऑप्शंस हैं to regulate and promote and ensure orderly growth of insurance business, means जो insurance का बिजनेस है उसे रेगुलेट करना, प्रमोट करना, कंट्रोल करना और एक उसकी ऑर्डरली ग्रोथ करवानी। नेक्स्ट ऑप्शन है to exercise all powers and functions of controller of insurance. एक insurance के कंट्रोलर होने के नाते सारी जो पावर्स हैं उनका प्रॉपर इस्तेमाल करना। To promote and regulate professional organisation connected with the insurance business, insurance business से रिलेटेड जितनी भी प्रोफेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनको प्रमोट और रेगुलेट करना। और लास्ट ऑप्शन दी गई है ऑल ऑफ दीज। देखिए ये जो ए, बी और सी, ये तीनों ही काम या फिर तीनों ही पावर्स जो हैं ये IRDA की अंडर आएंगी। ये तीनों ही मीन्स IRDAI की पावर्स में आ जाता है, इसलिए option D means, uh, all of above is the right answer. अब नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है dash provides risk coverage to the life of person. आपको बताना है कि अगर किसी व्यक्ति के जीवन पर जो खतरा बना रहता है उससे हमें कवरेज, अ, प्रोवाइड करवानी है तो कौन सी insurance करवानी होगी। Life insurance, health insurance, death insurance and all of these. तो देखिए इसका जो राइट आंसर है वो है लाइफ insurance, क्योंकि लाइफ insurance जो है ये व्यक्ति के जीवन पर जो, अ, रिस्क है उससे कवरेज प्रोवाइड करती है। तो इसलिए इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए। चलिए अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, from the following which is importance of, uh, life insurance. आपको बताना है कि जो नीचे ऑप्शंस दी गई हैं इनमें से कौन सी ऐसी बात है जो कि लाइफ insurance की इम्पोर्टेंस में आएगी।
ऑप्शंस हैं एनकरेज इन्वेस्टमेंट, मीन्स ये इन्वेस्टमेंट को बढ़ावा देता है। क्रेडिट वर्कनेस, ये वर्कनेस को भी ज़्यादा इंक्रीज करवाता है। Tax benefit and all of these. देखिए जो तीनों ऑप्शंस हैं, मीन्स अगर हम insurance करवाते हैं तो इन्वेस्टमेंट हमारी हो जाती है, काम हम ढंग से करते हैं, टैक्स बेनिफिट का भी हमें, अ, फ़ायदा मिल जाता है। तो इस तरह ये जो तीनों ऑप्शंस हैं ये लाइफ insurance की इम्पोर्टेंस में ही आ जाएगी, या आप कह सकते हैं उसके बेनिफिट्स में ही आ जाएगी। तो option D is the right answer, all of these. Next question में पूछा गया है dash refers to the right of an insurer to refuse admittance of the claim by insured. देखिए इतने क्वेश्चंस में हमने ऑम्बड्समैन की बात की, जहाँ पर हम बात करते थे इंश्योर्ड के अधिकारों की। अब यहाँ पर ये जो क्वेश्चन आया है, यहाँ पर बात की गई है एक इंश्योरर के अधिकार की। क्वेश्चन में पूछा गया है कि आपको बताना है कि उसे क्या कहेंगे जो दर्शाता है इंश्योरर के अधिकारों को कि किसी इंश्योर्ड ने क्लेम किया है और कौन सा ऐसा अधिकार है जिसके अंडर इंश्योरर उस क्लेम को एडमिट करने से, मानने से इनकार कर सकता है। ऑप्शंस दी गई हैं रेप्लिकेशन, रेपुडिएशन, डुफेलिकेशन एंड नन। तो देखिए ऐसे राइट को जो इंश्योरर का है उसे कहा जाता है repudiation. Option B is the right answer. Next question में पूछा गया है एफपीआर का मतलब बताना है। तो बच्चों एफपीआर का मतलब होता है फर्स्ट प्रीमियम रिसीट। देखिए जब हम अपनी insurance पॉलिसी करवाते हैं तो उसका जो प्रीमियम भरा जाता है ना, पहला प्रीमियम, तो पहला प्रीमियम भरने पर जो हमें रिसिप्ट मिलती है, कंपनी की तरफ से रसीद मिलती है पहली, है ना, नाम से ही पता चल रहा है ना, फर्स्ट प्रीमियम रिसिप्ट, यानी कि पहला प्रीमियम भरने पर जो रसीद मिलती है उसे एफपीआर या फिर फर्स्ट प्रीमियम रिसीट कहा जाता है। क्योंकि जब तक हमारे पास पॉलिसी बॉन्ड नहीं आता है तब तक एफपीआर ही हमारे पास जो insurance का कॉन्ट्रैक्ट है उसका प्रूफ की तरह रहती है। तो एफपीआर की फुल फॉर्म याद रखनी है, first premium receipt. Option A is the right answer. Next question में पूछा गया है dash is a voluntary termination of the contract by the policy holder. आपको बताना है कि पॉलिसी होल्डर के द्वारा कॉन्ट्रैक्ट को ख़त्म करना है ना, उसे क्या कहा जाएगा। मीन्स कॉन्ट्रैक्ट को पूर्ण रूप से ख़त्म कर दिया गया है पॉलिसी होल्डर के द्वारा, तो उसे क्या कहा जाएगा। Report, surrender, prospectus, cover note.
तो देखिए, ना तो इसे रिपोर्ट कहते हैं, ना इसे प्रॉस्पेक्टस कहते हैं और ना ही इसे कवर नोट कहा जाता है। इसे कहा जाता है सरेंडर, क्योंकि जब जो पॉलिसी होल्डर है वो अपनी पॉलिसी को सरेंडर करवा लेता है तो उस पॉलिसी में जितना भी उसका अमाउंट मिल रहा है वो उसे वापस मिल जाता है, ठीक है, और पॉलिसी जो है वो पूर्ण रूप से बंद हो जाती है, टर्मिनेट हो जाता है कॉन्ट्रैक्ट। तो इस प्रोसेस को सरेंडर कहते हैं, इसलिए ऑप्शन बी जो है वो राइट आंसर आएगा। अब अगले क्वेश्चन में पूछा गया है डैश मीन्स क्लोजर और writing off the policy before its actual maturity. देखिए, पॉलिसी को या तो बंद कर देना या रोक देना एक्चुअल मैच्योरिटी से पहले ही, उसे क्या कहा जाएगा? ऑप्शंस हैं foreclosure, surrender, endorsement and cover note. तो देखिए, इस प्रोसेस को कहा जाता है foreclosure. Option A is the right answer. Next question में पूछा गया है कि if the insured dies before the expiry of the term of the policy, this is known as dash. अगर इंश्योर्ड व्यक्ति, मतलब जो बीमित व्यक्ति है, पॉलिसी ख़त्म होने से पहले पहले, मीन्स पॉलिसी की टर्म कंप्लीट होने से पहले ही उसकी मृत्यु हो जाती है, तो क्या कहेंगे? नीचे जो ऑप्शंस दी गई हैं कौन सी यहाँ पर फिट बैठेगी? पहली ऑप्शन है सरेंडर, फिर है फोरक्लोजर, फिर है डेथ क्लेम और डेथ पॉलिसी। तो देखिए, ऐसे केस में कहा जाएगा डेथ क्लेम, ऐसी कंडीशन में डेथ क्लेम आएगा। तो जो सही ऑप्शन बैठ रही है यहाँ पे वो है ऑप्शन सी, डेथ क्लेम। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है dash is concerned with the overseas trade. देखिए, ओवरसीज ट्रेड का मतलब क्या होता है? समुद्र पार जाके व्यापार करना, उससे कौन सी insurance जो है वो कंसर्न्ड होगी? ऑप्शंस दी गई हैं life insurance, non life insurance, marine insurance and fire insurance. तो देखिए, समुद्र पार अगर जाकर किसी को व्यापार करना है तो उसी समुद्री बीमा की ही आवश्यकता होगी, जिसे हम कहते हैं marine insurance. Option C is the right answer. चलिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन है ना, यहाँ पूछा गया है कि marine insurance is a contract of dash. ये किस प्रकार का कॉन्ट्रैक्ट है? ऑप्शंस हैं increment, indemnity, maturity and none. तो देखिए, जो insurance है ना मराइन insurance, ये एक प्रकार का ना इंडेमनिटी का कॉन्ट्रैक्ट होता है। और जैसे कि हम पहले भी बात करते हैं कि इंडेमनिटी का जो कॉन्ट्रैक्ट होते हैं ना, जितने भी नॉन लाइफ insurance रहती है ना, वो कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी होते हैं। कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी का मतलब बच्चों होता है कि अगर कुछ टूट फूट हो गई
तो कंपनसेशन मिल जाएगा, अगर कुछ नहीं हुआ तो कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म, बात ख़त्म, नेक्स्ट टाइम पे फिर से कॉन्ट्रैक्ट करवा लीजिए, जैसे गाड़ियों का insurance होती है आपने करवाई होगी, है ना। तो जो मराइन insurance है ये होता है कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी, इसमें इंक्रीमेंट या मेच्योरिटी वगैरह कुछ नहीं मिलती है। अगर प्रॉब्लम आ गई तो कंपनसेशन मिल जाएगा, पर अगर कोई प्रॉब्लम नहीं आई कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगा ख़त्म जितनी ड्यूरेशन है उसके बाद। तो इसलिए ऑप्शन बी जो है वो राइट आंसर आएगा। चलिए अब नेक्स्ट जो क्वेश्चन है ना, इसमें पूछा गया है कि which is not a subject matter of marine insurance. आपको बताना है कि ये जो समुद्री बीमा रहता है ना, मराइन insurance जिसे हम कहते हैं, तो उसमें कौन सी ऐसी चीज़ है जो कि सब्जेक्ट मैटर नहीं रहेगी। ऑप्शंस हैं hull insurance, cargo insurance, freight insurance और फायर insurance. देखिए जो हल, कार्गो और फ्राइट है ना, ये तो तीनों ही वर्ड्स जो है ना ये रिलेट करते हैं किन से, जो समुद्र में चलने वाले वाहन हैं, मीन्स जो समुद्री जहाज हो गया उनसे रिलेटेड वर्ड्स हैं ये। पर जो फायर insurance है ना वो एक अलग प्रकार की insurance है, वो मराइन insurance में सब्जेक्ट मैटर नहीं रहेगी, इसलिए option D is the right answer. अब अगला जो क्वेश्चन है ना ये भी इसी से रिलेटेड है, क्या पूछा गया है चेक करते हैं। डैश मीन्स बॉडी और फ्रेम ऑफ द शिप और वेसल एंड इट्स मशीनरी। आपको बताना है कि जो शिप की बॉडी रहती है ना, या फ्रेम कह दो जिसे आप, उसे क्या कहा जाता है, कार्गो, फ्राइट, हल और वॉयज। देखिए उसे कहा जाता है हल, मीन्स जो शिप की बॉडी है ना उसे हल कहा जाता है। तो इसलिए इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन सी आएगा। अब नेक्स्ट जो क्वेश्चन है ना ये भी इसी से रिलेटेड है, इसमें पूछा गया है डैश मीन्स गुड्स और commodities carried in a ship. आपको बताना है कि एक शिप जो कि सामान कैरी करता है उसे क्या कहेंगे, है ना। ऑप्शन है हल, अब हल तो पिछले क्वेश्चन में हमें पता चल गया क्या चीज़ होती है। फिर है कार्गो, फिर फ्राइट और वेयर्स। तो देखिए जो सामान कैरी करने वाला जो शिप है उन्हें कहा जाता है कार्गो, ठीक है। कार्गो का मतलब क्या है कि ऐसे पानी वाले जहाज़ जो सामान को एक जगह से दूसरी जगह लेके जाते हैं ना, उन्हें कार्गो कहा जाता है। ऑप्शन बी जो है वो राइट आंसर आएगा। नेक्स्ट भाई जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है dash is the charge to be paid to the transportation of the goods. अब जो ट्रांसपोर्टेशन करवानी है ना हमने सामान की, मीन्स पानी वाले जहाज़ के थ्रू एक जगह से दूसरी जगह पे जो सामान ट्रांसपोर्ट करवाना है ना, उसके लिए जो हमें चार्ज पे करना पड़ता है उसे क्या कहा जाता है। ऑप्शंस है हल, कार्गो, फ्राइट और प्रीमियम। अब देखिए हल का मीनिंग आपको पता चल गया है, कार्गो का भी पता चल गया है, और प्रीमियम शब्द भी I think आप लोगों को पता ही है।
तो बचा क्या यहाँ पे ऑप्शन सी मीन्स फ्राइट, यानी कि जो ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड्स के लिए चार्ज पे किया जाता है ना, उसे फ्राइट कहा जाता है। Option C is the right answer. चलिए अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है the first requirement of the corporation in case of death claim is dash. अब देखिए अगर डेथ क्लेम हो जाता है तो कोई भी जो कॉरपोरेशन है, मीन्स insurance कॉरपोरेशन रहेगी, उसकी पहली आवश्यकता क्या होगी, मतलब पहली जो चीज़ डेथ क्लेम में सबमिट करवाने की ज़रूरत है वो क्या होगी। क्या है ऑप्शंस? ये है imitation of death, intimation of death, certificate of death and none of these. तो देखिए जो फर्स्ट रिक्वायरमेंट रहेगी ना डेथ केस में क्लेम के लिए, वो होगी intimation of the death, means death की जानकारी। Option B is the right answer. अब जो अगला क्वेश्चन है ना, यहाँ कहा गया है from the following which is not a content of letter of intimation. देखिए जो लेटर ऑफ इंटीमेशन रहता है ना, जैसे अभी हमने पिछले क्वेश्चन में किया, उनमें से कौन सी ऐसी बात है जो कि कंटेंट नहीं रहेगी, इस लेटर में नहीं आएगी वो बात, है ना। ऑप्शंस क्या है? Name of the life insured, ये तो चाहिए ही है, तभी पता चलेगा ना कि किसकी डेथ हुई है। डेट ऑफ डेथ ये भी चाहिए है, किस तारीख को उसकी डेथ हुई है। Cause of death, cause of death से क्लेम की वैल्यू डिसाइड की जाती है कि एक्सीडेंटल डेथ हुई है या फिर नेचुरल डेथ हुई है। और ऑप्शन डी दी गई है डेट ऑफ बर्थ। देखिए डेट ऑफ बर्थ की इसमें ज़रूरत नहीं रहेगी, तो ऑप्शन डी जो है वो राइट आंसर आ जाएगा। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है ना, यहाँ पे ना पीपीएल पॉलिसी का एक एक्सपेंशन माना गया है। मीन्स जो पीपीएल शब्द है ना insurance में यूज़ होता है, आपको उसकी फुल फॉर्म बतानी है। तो इसकी जो फुल फॉर्म होती है ना वो होती है policy proof of interest. Option C जो है वो राइट आंसर आएगा। याद रखनी है, ऐसी फुल फॉर्म्स बहुत सारी आ जाती हैं। क्या है ये? Policy proof of interest. चलिए अब हम करेंगे dash policy is issued to cover the risk involved when the ship is anchored in the port. आपको बताना है कि जब जो पानी वाला जहाज़ है ना, उसने अपना लंगर डाल दिया। जब लंगर डालने का मतलब क्या होता है कि एक जगह पर जो भी उनकी जगह होती है ना, वहाँ पर आके वो खड़ी हो गई है। अब उस समय जो रिस्क होंगे उस शिप पे या उसके जो भी सामान उस पे है, उस रिस्क को कवर करने वाली पॉलिसी को क्या कहा जाता है, ठीक है ना। ऑप्शंस हैं cargo, port risk, currency and fleet. तो देखिए पोर्ट रिस्क पॉलिसी जो है ना वो इशू की जाती है किस समय के लिए, जब जो शिप है वो लंगर डाल के एक जगह पर खड़ी है, क्योंकि उस समय भी तो उस पर नुकसान होने का कुछ ना कुछ चांस बना रहता है ना।
तो ऐसी पॉलिसी को क्या कहा जाएगा? Port risk policy. Option B is the right answer. An international code of dash rules applied to marine losses. देखिए इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि जो आ, समुद्री नुकसान होते हैं, मीन्स जो समुद्री जहाज़ होते हैं ना, उनमें जो भी लॉसेस होने की चांसेस रहते हैं, तो उनके लिए ना एक इंटरनेशनल कोड ऑफ रूल्स बनाए गए हैं। आपको उन रूल्स का नाम बताना है। ऑप्शन दी गई हैं yoke and trap rule, yoke anti peril rule, both A and B and none. तो देखिए जो ये इंटरनेशनल कोड ऑफ रूल्स हैं ये हैं यॉक एंड ट्रैप रूल। ये बेसिकली मैरीटाइम रूल्स हैं जो कि अठारह सौ नब्बे मीन्स एटीन नाइन्टी में इनको बनाया गया था। स्पेशली बनाया गया था जो समुद्री जहाज़ों में होने वाला नुकसान है उनको कवर अप करने के लिए या उनके रिगार्डिंग। तो option A means yoke and trap rule is the right answer for this question. Now the next question is New Delhi is head office of. आपको बताना है कि नई दिल्ली कौन सी कंपनी का हेड ऑफिस है। नीचे ऑप्शंस दी गई हैं United India Insurance Company Limited, Oriental Insurance Company Limited, National Insurance Company Limited और New India Assurance Company Limited. देखिए जो ओरिएंटल Insurance कंपनी लिमिटेड है ना, इसका हेड ऑफिस न्यू दिल्ली में है, तो ऑप्शन बी जो है ये आएगा right answer. Now the next question is dash are extra benefits under the policy. आपको बताना है कि पॉलिसी के अंडर जो एक्स्ट्रा बेनिफिट्स रहते हैं उन्हें क्या कहा जाता है। ऑप्शंस दी गई हैं riders, loans, both A and B and none. तो देखिए जो एक्स्ट्रा बेनिफिट होते हैं ना पॉलिसी के अंडर, उसे ना राइडर कहते हैं। देखिए राइडर क्या है, ये एक्स्ट्रा बेनिफिट है, या आप कह सकते हैं कि जब जो बेसिक पॉलिसी रहती है ना उसमें अगर आप और एक्स्ट्रा चीज़ें डलवाना चाहते हैं, फ़ायदे डलवाना चाहते हैं, तो उन्हें राइडर्स कहा जाता है। देखिए जैसे अगर हम बाज़ार जाते हैं, पिज़्ज़ा लेते हैं, है ना, और अपनी पसंद की टॉपिंग्स डलवाते हैं ना, तो उसी तरह से एक पॉलिसी में भी जो राइडर्स हैं ना, ये आपकी पसंद के हिसाब से आप ऐड करवा सकते हैं और इनके लिए आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा प्रीमियम देना पड़ता है। ठीक है, तो इन्हें राइडर्स कहा जाता है। और राइडर जो है ना चार पांच टाइप के रहते हैं, पॉलिसी टू पॉलिसी ये वेरी करते हैं। तो ऑप्शन ए जो है ये राइट आंसर आ जाएगा इस क्वेश्चन का। Now the next question is an insurance policy will be only if dash is paid. देखिए अब इस क्वेश्चन में कहा गया है कि एक insurance पॉलिसी होगी अगर डैश जो है पे कर दिया गया है। ऑप्शंस क्या हैं? Policy, premium, document and none. तो देखिए पॉलिसी और डॉक्यूमेंट तो हम पे नहीं कर सकते हैं ना, हम पे क्या करते हैं? पे करते हैं हम प्रीमियम, जिसे हम हिंदी में किस्त भी कहते हैं। तो एक पॉलिसी कब मानी जाएगी कि हो गई है, या हम कह सकते हैं जो insurance पॉलिसी का कॉन्ट्रैक्ट है वो है, कब होगा वो? अगर आपने प्रीमियम जो है वो पे कर दिया हुआ है। तो ऑप्शन बी जो है ये आएगा राइट आंसर। चलिए अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है insurable interest must be present in an dash insurance contract at the time of contract and at the time of loss. अब देखिए नीचे ना कुछ पॉलिसीज़ दी गई हैं और पूछा गया है कि वो कौन सी पॉलिसी है या कौन सी टाइप ऑफ insurance है जिसमें इंश्योरेबल इंटरेस्ट जो है वो दो समय प्रेजेंट होना चाहिए, एक तो जब कॉन्ट्रैक्ट बनाया गया है और एक जब लॉस हो जाएगा। मीन्स दोनों, अ, समय पर, दोनों टाइम पर ये, अ, इंश्योरेबल इंटरेस्ट जो है प्रेजेंट होगा। कब? जब आपने insurance खरीदी, मतलब जब insurance का कॉन्ट्रैक्ट बनाया गया, और दूसरा जब लॉस हुआ तब भी। ठीक है, ऑप्शंस हैं fire, marine, property and life. तो देखिए एक ही insurance ऐसी होती है जिसमें ना दोनों टाइम पर इंश्योरेबल इंटरेस्ट को चेक किया जाता है, देखा जाता है, प्रेजेंट होना चाहिए, और वो होती है फायर insurance. तो ऑप्शन ए जो है ये आएगा राइट आंसर। चलिए अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है ना, इसमें पूछा गया है transit risk caused by fire is covered under dash policy. देखिए, अ, अब इसमें कहा गया है कि जो ट्रांजिट रिस्क रहता है फायर की वजह से हो गया है। अब ये जो ट्रांजिट रिस्क है ना, इसका मतलब क्या है, ऐसा रिस्क जो कि गुड्स मीन्स जो भी आपका सामान वगैरह है, अ, स्टोरेज में, उसको जो रिस्क है ना फायर की वजह से, अब ये कहते हैं कि is covered under which type of policy, भाई वो किस तरह की पॉलिसी में कवर होगा। ऑप्शंस हैं excess policy, floating policy, all risk policy and transit policy. तो देखिए जो ट्रांजिट रिस्क है वो कौन सी पॉलिसी में कवर आएगा, ऑब्वियस सी बात है ट्रांजिट पॉलिसी में। ठीक है, तो ऑप्शन डी जो है ये आ गया इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है कि dash is the total premium that a policy holder pays.
आपको बताना है कि जो पॉलिसी होल्डर प्रीमियम पे करता है ना टोटल, उसे क्या कहा जाता है, ठीक है। तो भाई जो टोटल प्रीमियम पॉलिसी होल्डर के द्वारा पे किया जाता है ना उसे ग्रॉस प्रीमियम कहते हैं। इसलिए ऑप्शन ए जो है ना इस क्वेश्चन में ये आएगा right answer. Gross premium is the total premium that a policy holder pays. Now the next question is, अब देखिए ये जो क्वेश्चन है ना ये भी प्रीमियम से ही रिलेटेड पूछा गया है। इसमें पूछा गया है कि dash means a premium which remains unchanged throughout the life of the policy. आपको उस प्रीमियम का नाम बताना है जो कि पॉलिसी की पूरी लाइफ यानी कि पॉलिसी की पूरी टर्म के दौरान चेंज नहीं होता है, सेम रहता है। क्योंकि देखिए जो टोटल प्रीमियम है ना, ग्रॉस प्रीमियम, उसमें तो क्या है, उसमें टैक्सेस वगैरह भी ऐड होते हैं और जो टैक्सेस है ना वो सरकार की, अ, मतलब जो गाइडलाइंस है उसके हिसाब से चेंज होते रहते हैं, कभी ज़्यादा हो जाता है, कम हो जाता है, है ना। तो पर वो वाला वैल्यू ऑफ प्रीमियम जो पूरी पॉलिसी टर्म के दौरान या पॉलिसी की लाइफ के दौरान चेंज नहीं ना होएगा, उसे क्या कहा जाएगा, है ना। तो देखिए इसमें तो options average premium, gross premium, total premium और लेवल प्रीमियम दिया गया है। तो उसे कहा जाता है level premium. Means level premium वो वैल्यू ऑफ प्रीमियम है जो पूरी पॉलिसी टर्म के दौरान चेंज नहीं होगा। जो चेंजेस आती हैं ना वो टैक्सेस वगैरह की चेंजेस आती हैं जिससे कि टोटल वगैरह करके फिर ग्रॉस प्रीमियम बनता है, है ना। पर जो लेवल प्रीमियम है उसकी वैल्यू चेंज नहीं होगी, तो इसलिए option D is the right answer. अब अगले क्वेश्चन में पूछा गया है the time frame for which insurance policy provides coverage is known as dash. अब देखिए इसमें पूछा गया है कि उस टाइम पीरियड को क्या कहेंगे जिस टाइम पीरियड में जो पॉलिसी होती है ना insurance पॉलिसी वो कवरेज प्रोवाइड करती है। तो भाई उस टाइम को ना पॉलिसी टर्म कहते हैं, ठीक है। मीन्स जैसे मान लीजिए किसी ने लाइफ insurance पॉलिसी ली है और 20 साल की ली है, जैसे हम जनरली पूछ लेता है ना कोई भी व्यक्ति कि भाई ये पॉलिसी जो है ये कितने साल की होएगी, है ना। तो एक insurance एजेंट उसे बता देता है कि ये 20 साल की है, 15 साल की है या 25 साल की है। अब वो जो 15, 20 या 25 साल की पॉलिसी है ना उसे हम पॉलिसी की टर्म बोलते हैं, ठीक है। पॉलिसी टर्म का मतलब होता है कि कितने साल तक जो भी पॉलिसी की गई है वो कवरेज प्रोवाइड करेगी, या, या जनरल भाषा में समझ लो कि पॉलिसी कितने साल तक चलेगी, ठीक है। तो उस पॉलिसी, अ, की ड्यूरेशन को क्या कहा जाता है, पॉलिसी टर्म कहते हैं। इसलिए जो ऑप्शन ए है ये आएगा राइट आंसर इस क्वेश्चन का, ठीक है। चलिए अब है, अ, जो नेक्स्ट क्वेश्चन है ना, इसमें कहा गया है an exceptionally large risk is known as dash. देखिए अगर कोई भी चीज़ है, है ना, उस पर बहुत ज़्यादा रिस्क है, बहुत बड़ा रिस्क है, तो ऐसे रिस्क को क्या कहा जाता है? ठीक है, क्वेश्चन समझ गए आप? तो ऑप्शंस दी गई हैं great risk, jumbo risk, giant risk and none. तो देखिए अगर एक्सेप्शनली लार्ज रिस्क है ना तो उसे जंबो रिस्क कहते हैं, इसलिए ऑप्शन बी जो है वो राइट आंसर आ जाएगा इस क्वेश्चन का। अब अगला जो क्वेश्चन है ना, इसमें पूछा गया है a person who gains और benefits as per contract is known as dash. अब ये जो क्वेश्चन है ना, ये पूछ रहा है कि जो insurance कॉन्ट्रैक्ट हुआ है उस insurance कॉन्ट्रैक्ट में उस व्यक्ति को आप क्या कहेंगे जो कि बेनिफिट लेगा। ठीक है, तो उस व्यक्ति को क्या कहा जाएगा जिसको उस कॉन्ट्रैक्ट से बेनिफिट मिल रहा है। ऑप्शंस हैं beneficiary, annuitant, assurer and none. तो देखिए बेनिफिशरी जो है इसका मतलब होता है जो फ़ायदा लेने वाला होगा। एन्यूटेंट होता है जो एन्यूटी लेता है। एन्यूटी क्या होती है? पेंशन। और अश्योरर कौन है? जो कि भरोसा दे रहा है। ठीक है, और अश्योरर जो है ना वो तो हमारा, अ, इंश्योरर ही आ जाता है, क्योंकि इंश्योरर के द्वारा भरोसा दिया जाता है कि जो भी कंडीशन होगी उसमें जो है आपको, अ, मीन्स क्लेम हो या फिर मैच्योरिटी हो वो मिलेगी ही मिलेगी। ठीक है ना। तो भाई जो पर्सन है जिसको बेनिफिट हो रहा है कॉन्ट्रैक्ट में उसे हम क्या कहेंगे? बेनिफिट से शब्द बन गया बेनिफिशरी, है ना। तो ऑप्शन ए जो है ये इस क्वेश्चन का राइट आंसर आ जाएगा, बेनिफिशरी। अब नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है intimation of death is the information of death to dash. अब देखिए अगर कॉन्ट्रैक्ट के अंडर जो व्यक्ति था, ठीक है, उसकी डेथ हो जाती है तो उसकी जो इंटीमेशन है, है ना, वो क्या होगी? वो हो गई एक प्रकार की इंफॉर्मेशन। ठीक है, अब वो जो इंफॉर्मेशन ऑफ डेथ है वो आप किसे देंगे? बेनिफिशरी को देंगे, इंश्योरर को देंगे, दोनों को देंगे या फिर किसी को भी नहीं देंगे। तो देखिए बेनिफिशरी को तो बाद में दी जाएगी, सबसे पहले वो किसे देनी चाहिए? इंश्योरर को, क्योंकि अगर क्लेम प्रोसेस करवाना है तो वो किसे दी जाएगी? इंश्योरर को दी जाएगी। ठीक है, option B is the right answer. Now the next question is gross premium means net premium plus dash. देखिए अभी हम पीछे क्वेश्चंस में करके आए कि जो टोटल प्रीमियम एक पॉलिसी होल्डर भरता है उसे ग्रॉस प्रीमियम कहा जाता है। ठीक है ना। अब इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि जो ग्रॉस प्रीमियम है ना उसकी वैल्यू क्या होती है, क्या होती है? क्वेश्चन में पूछा गया है कि नेट प्रीमियम और उसमें क्या प्लस होगा, क्या जोड़ा जाएगा। ठीक है, ऑप्शंस हैं profit, loss, expense and expense loading. ठीक है, तो ग्रॉस प्रीमियम में ना नेट प्रीमियम के साथ एक्सपेंस लोडिंग जोड़ दी जाती है, जिससे कि ग्रॉस प्रीमियम की वैल्यू बनती है। ठीक है, तो gross premium is equal to net premium plus expense loading, means जो खर्चे वगैरह हैं उनकी लोडिंग नेट प्रीमियम के साथ जोड़ दी जाती है, तो ग्रॉस प्रीमियम जो है वो बनता है। तो ऑप्शन डी जो है ये आएगा राइट आंसर इस क्वेश्चन का। Now the next question is dash is the form of health insurance against loss by accidental bodily injury. आपको बताना है उस हेल्थ insurance की, अ, टाइप का नाम जिससे कि जो एक्सीडेंट से, अ, बॉडी को लॉस हो रहा है उसको कवरेज प्रोवाइड करेगी। ठीक है, ऑप्शंस हैं property insurance, marine insurance, personal insurance and accident insurance. तो देखिए जो एक्सीडेंट insurance होती है ना, ये है एक प्रकार की हेल्थ insurance जो कि बॉडी को एक्सीडेंट से होने वाले जो चोटें वगैरह हैं या नुकसान है उनको कवरेज प्रोवाइड करती है। Option D is the right answer. अब जो अगला क्वेश्चन है ना, इसमें जो क्वेश्चन है ना वो थोड़ा सा बड़ा है, उसको पहले आपको ध्यान से समझना पड़ेगा। ठीक है, तो क्वेश्चन में पूछा गया है Taylor tobacco company is concerned that company may be held liable in the court of law and forced to pay a large damage award. The characteristics of judicial system that increase the frequency and severity of the losses is known as dash. अब इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि एक टेलर टोबैको कंपनी है और उन पर कोई जुर्माना वगैरह किया गया है ना, कुछ प्रॉब्लम हुई होगी और उसके लिए उन्हें जो है जुर्माना देना पड़ेगा। अब इस क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि जुडिशियल सिस्टम की उस करेक्टरिस्टिक को आपने बताना है जिसकी वजह से ये जो कंपनी है इसके जो नुकसान वगैरह है ना वो ज़्यादा बढ़ रहे हैं, है ना। मीन्स क्या है कि जो डी-, अ, जुडिशियल सिस्टम है उसमें क्या है कि जो केसेस है ना कई बार वो बहुत ज़्यादा लंबे खिंचते रहते हैं। तो हमें क्या है कि उस जुडिशियल सिस्टम की करेक्टरिस्टिक के, अ, अ, का नाम बताना है जिसकी वजह से जो लॉसेज वगैरह है ना कंपनी को वो ज़्यादा हो रहे हैं। ठीक है, तो ऑप्शंस दी गई हैं moral hazard, particular risk, speculative risk और लीगल हजार्ड। तो देखिए ये ना तो मॉरल हजार्ड है, क्योंकि मॉरल हजार्ड जो है ना वो तो एक इंडिविजुअल के द्वारा खुद के लिए जो खतरा होता है ना वो होता है। पर्टिकुलर रिस्क आ जाता है जो कि एक पर्टिकुलर चीज़ की वजह से हो।
जो स्पेक्यूलेटिव रिस्क है ना, ये भी क्या है, ये एक अलग कैटेगरी ऑफ रिस्क आ जाती है। पर क्योंकि यहाँ पर ना जुडिशियल सिस्टम की उस करेक्टरिस्टिक के बारे में पूछा गया है जिसकी वजह से कंपनी को जो है लॉसेस थोड़े से बढ़ गए हैं, है ना। तो ऐसे हजार्ड को क्या कहेंगे, लीगल हजार्ड, ठीक है। तो ऑप्शन डी जो है वो आएगा राइट आंसर इस क्वेश्चन का। चलिए अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है all of the following are social costs associated with the insurance except. अब देखिए क्वेश्चन में कहा गया है कि नीचे ना कुछ ऑप्शंस दी गई हैं और वो सभी जो हैं, अ, सोशल कॉस्ट्स हैं, अ, अगर हम उनको insurance से रिलेट करके देखें, पर एक नहीं है, ठीक है, और वो एक जो है वो आपको ढूंढनी है। ऑप्शंस क्या हैं, the expense of doing business means business करने में जो खर्चा आ रहा है। नेक्स्ट है फ्रॉड्यूलेंट क्लेम्स मीन्स फ्रॉड हो गया है उसके claims. Then inflated claims means कुछ, अ, रिलेटेड टू महंगाई। Then increased cost of capital means capital जो है उसकी कॉस्ट बढ़ गई है। तो देखिए जो सोशल कॉस्ट्स हैं ना उनमें ए, बी और सी आ जाएंगे, पर जो डी है means increased cost of capital ये जो है, अ, नहीं आएगा अगर हम insurance से रिलेटेड बात करते हैं। तो option D means increased cost of capital is the right answer of this question. अब जो अगला क्वेश्चन है ना ये भी थोड़ा सा बड़ा है और इसको पहले समझना पड़ेगा, फिर आपको इसका आंसर पता चलेगा। क्वेश्चन है Bronson company manufacturers tools that it sells to wholesaler. अब एक ब्रॉन्सन कंपनी है, ये क्या करती है, होलसेलर्स को ना अपने टूल्स बेचती है। Bronson is concerned that it may be unable to collect money the company is owed by the wholesaler. और जिस होलसेलर को मीन्स इन्होंने अपने टूल्स वगैरह बेचे हैं वो पैसा जो है वो नहीं भर पाए हैं, मीन्स उनसे जो पूरी पेमेंट आनी थी वो नहीं हो पाई है। To address this risk Bronson company could purchase, और ऐसे रिस्क से बचने के लिए जो ब्रॉन्सन कंपनी है उन्हें क्या खरीदना चाहिए, किस प्रकार का बीमा या फिर कोई और प्रोडक्ट खरीदना चाहिए। ऑप्शंस हैं fidelity bond, general liability insurance, allied lines insurance and credit insurance. देखिए क्योंकि यहाँ पर उधारी वाला काम चल रहा है, है ना, तो जो ब्रॉन्सन कंपनी है ना उन्हें ऐसे रिस्क से बचने के लिए क्रेडिट insurance खरीदनी चाहिए। Option D is the right answer.
अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है all of the following are the risks which may be faced by the business organisation except. देखिए आपको बताना है कि कोई भी जो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन है ना वो अलग-अलग प्रकार के फाइनेंशियल रिस्क फेस करती है और जो नीचे ऑप्शंस दी गई हैं ना इनमें से आपको ढूंढना है कि कौन सा ऐसा रिस्क है जो फाइनेंशियल रिस्क नहीं है या फिर, अ, बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन उसे नहीं फेस करती है। वो कौन सा ऐसा फाइनेंशियल रिस्क है जो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन फेस नहीं करती है, बाकी करती है। ऑप्शंस ढूंढो। तो ऑप्शंस हैं interest rate risk, commodity price risk, product liability risk and currency exchange rate risk. तो देखिए जो इंटरेस्ट रेट का रिस्क है ये तो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन फेस करती है, इंटरेस्ट रेट बढ़ जाता है कभी कम हो जाता है, है ना। फिर कमोडिटी प्राइस रिस्क मीन्स जो सामान वगैरह खरीदा जाता है, कच्चा माल खरीदा जाता है, है ना, उसका प्राइस भी बढ़ने का, अ, खतरा बना ही रहता है। फिर है करेंसी एक्सचेंज रेट रिस्क। अब देखिए जब, अ, जो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशंस हैं ये अपना सामान दूसरे देशों में भेजती हैं, है ना, तो फिर क्या रहता है, जो करेंसी एक्सचेंज करवाई जाती है उसका जो रेट है बढ़ जाता है या फिर उसके जो चार्जेस देने पड़ते हैं तो वो भी रिस्क बना रहता है। पर जो प्रोडक्ट लायबिलिटी रिस्क है ना, प्रोडक्ट लायबिलिटी का मतलब क्या हो गया, जो प्रोडक्ट्स की जिम्मेदारी है, अब वो तो कंपनी को रहेगा, उसमें अब रि-, फाइनेंशियल रिस्क में थोड़े ना आएगा। ये तो जो प्रोडक्ट्स बनाए हैं या फिर रॉ मटेरियल है उसकी कैसे स्टोरेज वगैरह करनी है, और जो फिनिश्ड प्रोडक्ट है मतलब जो बन गया है उसको ट्रांसपोर्टेशन वगैरह करवानी है, तो वो फाइनेंशियल रिस्क में नहीं ना आएगा, ठीक है ना, क्योंकि वो तो अलग है, प्रोडक्ट की जिम्मेदारी वो तो कंपनी की अलग से बनेगी। तो ये जो ए, बी और सी है ये तो तीनों फाइनेंशियल रिस्क आ गए, पर जो सी है मीन्स प्रोडक्ट लायबिलिटी रिस्क, ये फाइनेंशियल रिस्क के अंडर नहीं आएगा। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन सी आएगा। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें कहा गया है dash of India offers a range of credit risk insurance cover to the exporters against loss in export of goods and services. अब आपको बताना है उस ऑर्गेनाइजेशन का नाम जो कि जो बिजनेसमैन रहते हैं ना, एक्सपोर्टर्स होते हैं, जो अपना सामान एक देश से दूसरे देश में भेजते हैं, तो भारत में आपको उस एजेंसी का नाम बताना है जो कि एक्सपोर्टर्स को जो सामान भेजते हैं एक देश से दूसरे देश में, उसके लिए एक क्रेडिट रिस्क इंश्योरेंस प्रोवाइड करती है, ताकि जब चीज़ों को एक्सपोर्ट किया जाए उस समय जो नुकसान वगैरह है उससे कवरेज मिल सके।
तो ऑप्शंस हैं RBI, LIC, ECGC and NAIS। तो देखिए इसका जो राइट आंसर है वो है ECGC। और ECGC की फुल फॉर्म है एक्सपोर्ट क्रेडिट गारंटेड कॉरपोरेशन। ये एक ऐसी insurance है जो कि स्पेशली बनी है एक्सपोर्टर्स के लिए, ताकि जब वो अपना सामान और सर्विसेज को एक्सपोर्ट करें तो उस टाइम जो लॉसेज होने हो सकते हैं उनको कवरेज प्रोवाइड की जा सके। Option C is the right answer. Now the next question is NAIS stands for. आपको NAIS की फुल फॉर्म बतानी है। ऑप्शंस दी गई हैं national agriculture insurance scheme, national agro insurance scheme, national accident insurance scheme and national authority for insurance scheme. तो देखिए NAIS की फुल फॉर्म जो है वो ऑप्शन ए है, means national agricultural insurance scheme. Option A is the right answer. Now the next question is in India dash controls and regulate the rates and advantages, terms and conditions that may be offered by insurers to in respect of general insurance business related to marine, motor, engineering and workman compensation. देखिए आपको बताना है कि इंडिया में वो कौन सी बॉडी है जो कि जितनी भी जनरल insurance बिजनेस रहता है ना उसको रेगुलेट और कंट्रोल करता है। ठीक है, जो भी रेट्स, एडवांटेजेस, टर्म्स, कंडीशन, इन सभी को जो कंट्रोल करता है। अब जो जनरल insurance बिजनेस है उसमें क्या आ गया, जैसे क्वेश्चन में बताया हुआ है, मराइन insurance हो गई, मोटर insurance हो गई, है ना, इस तरह की जो insurance है ये सारी जनरल insurance या जिसे नॉन लाइफ insurance भी कहते हैं। तो आपको उस बॉडी का नाम बताना है जो इन सारे बिजनेस को कंट्रोल करता है। ऑप्शंस हैं IRDAI, TAC, GIC, LIC। तो देखिए इस ऑर्गेनाइजेशन का नाम है TAC, जिसकी फुल फॉर्म रहती है tariff advisory committee. Option B is the right answer. Now the next question is TAC stands for. अब देखिए पिछले क्वेश्चन में हमने किया कि TAC, अ, है ना क्या है, ये एक ऑर्गेनाइजेशन है जो कि जनरल insurance बिजनेस को कंट्रोल करती है। तो अब इस क्वेश्चन में आपको बताना है इसकी फुल फॉर्म क्या है। तो देखिए अभी बात की हमने, इसकी फुल फॉर्म है टैरिफ एडवाइजरी कमेटी। ढूंढिए कौन सी ऑप्शन सही है। हाँ जी, तो option D is the right answer, means tariff advisory committee. अब है next question, dash is the pricing of insurance products driven by market forces. तो आपको बताना है कि insurance के प्रोडक्ट्स के प्राइस में जो चेंजेस आती हैं मार्केट की वजह से, है ना, उसे क्या कहा जाएगा। तो ऑप्शंस हैं tariffing,
De tariffing, equilibrium pricing and fixed pricing. तो देखिए मार्केट की वजह से जो insurance के प्रोडक्ट जो हैं उनके रेट्स में, प्राइस में चेंजेस आती हैं ना, उसे डी टैरिफिंग कहा जाता है। Option B is the right answer. अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है dash is an amount in excess of value of insurers assets over the amount of liabilities and this amount is prescribed by IRDAI. देखिए इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि अगर जो इंश्योरर है, मीन्स जो insurance कंपनी है, उसके असेट्स की वैल्यू उसकी लायबिलिटी से ज़्यादा है तो उसे क्या कहेंगे। ठीक है, असेट्स क्या हो जाते हैं, उसकी प्रॉपर्टी जिससे उसको बेनिफिट आएगा, और लायबिलिटी क्या हो जाती है, उसकी जिम्मेदारियाँ, ठीक है, जहाँ पर खर्चा होएगा। तो अगर असेट्स ज़्यादा हैं लायबिलिटीज़ के कंपैरेटिवली तो IRDAI के हिसाब से उसे क्या कहा जाएगा, प्रॉफिट, गुडविल, मार्जिन और सॉल्वेंसी मार्जिन। तो देखिए ऐसी कंडीशन को कहा जाता है सॉल्वेंसी मार्जिन। तो इसलिए इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर आएगा वो है option D. Dash are those where a part of premium is charged for the risk cover and the rest is invested in a selected mutual funds as per the choice of investor. आपको बताना है उस insurance प्रोडक्ट का नाम जिसमें जो प्रीमियम दिया जाता है उसमें से कुछ भाग तो रिस्क कवर के लिए चार्ज किया जाता है और बाकी भाग जो है प्रीमियम का उसे इन्वेस्टर की चॉइस के म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्ट कर दिया जाता है। तो ऐसे insurance प्रोडक्ट का नाम आपको बताना है। ऑप्शंस हैं mutual fund insurance, unit linked insurance, double insurance and partial insurance. तो देखिए म्यूचुअल फंड insurance जैसी तो कुछ चीज़ होती ही नहीं है। डबल insurance जो है ये भी अलग कंसेप्ट है जो कि हमने लास्ट वीडियो में पढ़ा था, क्योंकि डबल insurance क्या होता है, जब दो बार insurance करवाई जाती है, ठीक है। और पार्शियल insurance का मतलब होता है कि जब पूरे प्रोडक्ट की insurance नहीं करवाई जा रही है, कुछ भाग की करवाई जा रही है। तो बचा क्या, ऑप्शन बी, क्योंकि देखिए जो यूलिप प्लान है ना, जिसे हम यूनिट लिंक्ड insurance प्लान भी कह देते हैं, ये ऐसे non traditional life insurance plans होते हैं जिसमें जो टोटल प्रीमियम है ना उसका कुछ भाग तो रिस्क कवर में चला जाता है और बाकी जो भाग है ना वो मार्केट में लगा दिया जाता है। और मार्केट में भी इन्वेस्टर या पॉलिसी होल्डर की चॉइस के हिसाब से लगाया जाता है, तो उसे यूनिट लिंक्ड insurance प्लान कह देते हैं या फिर यूनिट लिंक्ड insurance भी कह देते हैं। तो इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option B. The danger of loss from unforeseen circumstances in future refers to dash. अब देखिए इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि फ्यूचर में, भविष्य में जो होना है, अब वो तो हमें नहीं पता ना कि फ्यूचर में क्या होने वाला है। तो अब इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि जो भी फ्यूचर में अनफोरसीन सर्कमस्टांसेस है, मींस जिनके बारे में हमें जानकारी नहीं है कि फ्यूचर में क्या होगा, अब उनसे, अ, जो नुकसान का खतरा हमेशा बना रहता है उसे आप क्या कहेंगे। तो ऑप्शंस दी गई है पेरिल, हजार्ड, रिस्क और डैमेज। देखिए अब जो फ्यूचर में होना है, अब क्या होगा हमें नहीं पता। अब उस नुकसान से जो खतरा हमेशा बना रहता है ना, उसे कहा जाता है रिस्क। तो आपको ध्यान रखना है क्या कहेंगे इसे, रिस्क कहेंगे। तो ऑप्शन सी जो है ये राइट आंसर आएगा। चलिए अब है next question, dash policy is granted only in respect of stocks of inventory of the insured under fire insurance business. अब देखिए आपको बताना है उस पॉलिसी का नाम जो कि है तो फायर insurance बिजनेस से रिलेटेड, और ये पॉलिसी सिर्फ दी जाती है किसे, जो भी इन्वेंट्री रहती है ना, इन्वेंट्री का मतलब क्या हो गया, जैसे मान लीजिए कोई इंडस्ट्री है जहाँ पर कुछ मैन्युफैक्चरिंग का काम चलता है, तो वहाँ पर जो मटेरियल स्टोर रहता है ना, उसे इन्वेंट्री कहेंगे। तो जो इन्वेंट्री का स्टॉक रहता है ना, उसे इंश्योर करने के लिए जो पॉलिसी ग्रांट की जाती है या फायर insurance बिजनेस की तरफ से दी जाती है, उस पॉलिसी का नाम आपको बताना है। तो ऑप्शन दी गई हैं declaration, floating, replacement and valued. तो देखिए ऐसी पॉलिसी को ना डेक्लारेशन पॉलिसी कहते हैं, जो किसके लिए है, स्टॉक ऑफ इन्वेंट्री के लिए, ठीक है। तो उसे कहेंगे डेक्लारेशन पॉलिसी और ऑप्शन ए जो है ये आएगा राइट आंसर। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है कि term assurance refers to dash. देखिए टर्म है अश्योरेंस, और अश्योरेंस को हम नॉर्मली अगर समझें तो इसे हम भरोसा कह सकते हैं। और आपको बताना है कि ये जो अश्योरेंस शब्द है ना, ये किस तरह के बिजनेस से रिलेट करेगी। ऑप्शंस हैं life insurance business, fire insurance, motor vehicle insurance और मराइन insurance. तो देखिए जो अश्योरेंस है ना, भरोसा, तो भरोसा या फिर आप कह सकते हैं कि, अ, अश्योरेंस हो गया जहाँ पर हमें पता है कि हमें जो, अ, हमारा पैसा है वो मिलेगा ही मिलेगा, दोनों ही रूपों में, चाहे वो मैच्योरिटी के रूप में हो या फिर क्लेम के रूप में हो, ठीक है ना। तो ऐसा जो शब्द है ये जुड़ा है लाइफ insurance बिजनेस के साथ ही, क्योंकि जो बाकी तीन insurance है ना, फायर, मोटर और मराइन, ये सभी नॉन लाइफ insurance की कैटेगरी में आ जाती हैं, जो कि प्रिंसिपल ऑफ इंडेमनिटी पे काम करती हैं, जबकि जो लाइफ insurance बिजनेस है ना, ये प्रिंसिपल ऑफ अश्योरेंस पर काम करता है, ठीक है। तो इसलिए जो अश्योरेंस शब्द है ना, ये लाइफ insurance बिजनेस से रिलेटेड है। ऑप्शन ए जो है ये राइट आंसर आएगा। अब नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें कहा गया है dash provides evidence of insurance to police and registration authorities under motor vehicle act. आपको बताना है कि वो कौन सा डॉक्यूमेंट रहता है जो कि पुलिस को या फिर रजिस्ट्रेशन अथॉरिटीज़ हैं मोटर व्हीकल एक्ट के अंडर, उन्हें दिखाया जाता है या उन्हें दर्शाने के लिए कि ये एविडेंस ऑफ insurance है। तो उस डॉक्यूमेंट का नाम आपको बताना है। ऑप्शंस दी गई हैं endorsement, policy form, certificate of insurance and cover note. अब देखिए ऐसे डॉक्यूमेंट को ना सर्टिफिकेट ऑफ insurance कहा जाता है। ऑप्शन सी राइट आंसर आएगा, क्योंकि देखिए जो ऑप्शन ए दी गई है एंडोर्समेंट, एंडोर्समेंट का मतलब होता है कि अगर आप अपनी पॉलिसी में कुछ चेंजेस करवाना चाहें तो एंडोर्समेंट के अंडर आप वो चेंजेस करवा सकते हैं। पॉलिसी फॉर्म तो हो गया, जिससे आप पॉलिसी करेंगे उस फॉर्म को पॉलिसी फॉर्म कह दिया जाएगा, और कवर नोट जो है वो भी यहाँ पर नहीं आएगा, ठीक है ना। तो ऑप्शन सी यानी कि सर्टिफिकेट ऑफ insurance जो है ये हो जाता है एक एविडेंस ऑफ insurance जो कि पुलिस या फिर रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी को आप दर्शा सकते हैं, तो इसलिए ऑप्शन सी जो है ये राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है the policy holders are expected to pay premium on the due dates. A period of 15 to 30 days is allowed as grace to make payment of premium from the due date is dash. अब देखिए इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि जो पॉलिसी होल्डर्स होते हैं ना, उनसे ये एक्सपेक्ट किया जाता है कि ड्यू डेट पर प्रीमियम दे दिया जाए और एक 15 से 30 दिन का पीरियड अलाउ किया जाता है उन्हें, ग्रेस जिसे कहा गया है, जिसमें कि वो प्रीमियम जो है अपना ड्यू डेट के बाद भी भर सकते हैं। मीन्स ड्यू डेट जितनी तारीख को है उसके बाद 15 से 30 दिन का टाइम पीरियड दिया जाता है जिसमें वो अपना प्रीमियम जो है वो भर सकते हैं विदाउट एनी लेट फी। तो उस पीरियड को आपने बताना है क्या कहा जाता है। ऑप्शंस दी गई हैं days of grace, days of indemnity, both and none. तो देखिए जैसे इसका आंसर तो खैर क्वेश्चन में ही आ गया, इसे हम कहते हैं डेज ऑफ ग्रेस या फिर ग्रेस पीरियड भी इसे कहा जाता है। ऑप्शन ए जो है वो राइट आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है the main cause of loss और डैमेज इज डैश। आपको बताना है लॉस मीन्स नुकसान या फिर डैमेज, उसका मेन कॉज क्या रहता है। ऑप्शंस हैं proximate cause, indirect loss, consequential loss and all of these. तो देखिए जो मेन कॉज होता है ना लॉस का, मीन्स नुकसान का जो मेन कारण है, है ना, उसे क्या कहा जाएगा? उसे कहा जाता है प्रॉक्सिमेट कॉज। प्रॉक्सिमेट कॉज कह दीजिए, मेन कॉज कह दीजिए, एक ही बात है। मीन्स ये वो कॉज या कारण होता है जिसकी वजह से नुकसान एक्चुअल में हुआ है, तो उसे प्रॉक्सिमेट कॉज कहेंगे। Option A is the right answer. चलिए अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है the cause of possible loss such as fire, windstorm, theft etcetera is known as dash. अब देखिए जो लॉस है, पॉसिबल लॉस है, उसका कारण, और कारण में बताया गया है कि मान लीजिए फायर हो सकती है या फिर तूफान हो गया या चोरी हो गई है ना, तो इस तरह के जो पॉसिबल लॉसेज हैं ना उन्हें क्या कहा जाता है। देखिए जो लास्ट हमने क्वेश्चन किया पिछले वाला, उसमें तो मेन कॉज कहा गया था। अब इस क्वेश्चन में जो है वो पूछा गया है कि पॉसिबल लॉस के कॉज है ना, जैसे कि फायर, विंडस्टॉर्म या फिर थेफ्ट हो गया, तो उन्हें क्या कहा जाएगा। ऑप्शंस हैं पेरल, बाराट्रे, बोथ एंड नन। तो देखिए जो कॉज रहता है ना पॉसिबल लॉस का, उसे ना पेरिल कहा जाता है, और पेरिल को ना कई जगह जोखिम भी कहा गया है। और जैसे कि मैंने पहले भी वीडियो में आपको बताया है कि पेरिल क्या होता है ना, ये रिस्क को बढ़ा देता है, ठीक है, मीन्स, अ, रिस्क हो गया खतरा, और पेरिल हो गया वो कॉज जो कि उस खतरे को और इंक्रीज कर दे, बढ़ा दे, तो उसे कहा जाता है ये, है ना। तो इसलिए अब ये जो कॉज ऑफ पॉसिबल लॉस है तो उसे क्या कहेंगे, पेरिल कहेंगे। ऑप्शन ए जो है ये राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है dash is a package policy which provides protection against number of separate points. अब देखिए इस क्वेश्चन में कहा गया है कि आपको उस पैकेज पॉलिसी का नाम बताना है जो कि बहुत सारे अलग-अलग पॉइंट्स पर प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। ऑप्शन है single peril policy, group peril policy and multi peril policy, और लास्ट ऑप्शन दी गई है नन। तो देखिए इस पैकेज ऑफ पॉलिसी को कहा जाता है मल्टी पेरिल पॉलिसी। देखिए मल्टी पेरिल का मतलब क्या हो गया, जो अलग-अलग तरह के जोखिम, अ, से प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर रहा है। जैसे अभी हमने लास्ट क्वेश्चन में किया कि मान लीजिए जोखिम जो है वो फायर से भी है, विंडस्टॉर्म से भी है, थेफ्ट से भी है, तीनों अलग-अलग तरह के हो गए ना ये। तो ये जो होगी ना पॉलिसी, इसको कहेंगे मल्टी पेरिल पॉलिसी, क्योंकि इस पॉलिसी में ना ये सभी जो भी अलग-अलग तरह के, अ, जोखिम हैं या पेरिल्स हैं उनसे ये प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर रही है, तो इसे मल्टी पेरिल पॉलिसी कहेंगे। Option C is the right answer.
The next question is dash is the property saved from the loss. आपको बताना है कि लॉस के बाद जो प्रॉपर्टी बचती है ना पीछे, उसे क्या कहा जाता है? प्रॉफिट, सैल्वेज, स्टैंड और जेटिसन। देखिए अब इस क्वेश्चन में चार शब्द दिए गए हैं। प्रॉफिट तो हो जाता है फ़ायदा, अब लॉस के बाद जो प्रॉपर्टी बची है उसे फ़ायदा तो ऑब्वियस सी बातें नहीं कहेंगे। स्टैंड तो इस शब्द जो है स्टैंड ना वो तो रिलेट ही नहीं कर रहा है। और जेटिसन हमने लास्ट वीडियो में भी बात की थी, जेटिसन क्या होता है कि समुद्री जहाज़ को डूबने से या ख़तरे से बचाने के लिए जो सामान वो पानी में फेंक देते हैं ना, उसे जेटिसन कहा जाता है। तो वो भी यहाँ पर नहीं आ रहा है। तो बचा क्या शब्द? वो बचा सैल्वेज। देखिए जब नुकसान हो गया, ठीक है, उसके बाद की जो प्रॉपर्टी बचती है ना उसे सैल्वेज कहा जाता है। तो ऑप्शन बी जो है ये आएगा राइट आंसर। चलिए अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है कि when a company reinsures its liabilities with the another then it is dash business. तो देखिए अब इस क्वेश्चन में कहा गया है कि अगर कोई भी कंपनी अपनी लाइबिलिटीज़ मीन्स जो भी उसकी जिम्मेदारियां हैं उनको किसी और से इंश्योर करवाती है तो ऐसे बिजनेस को क्या कहेंगे? ऑप्शन है सीजन, सेड्स, सेडिंग और नन। तो देखिए जब कंपनी अपनी लाइबिलिटीज़ को, अपनी जिम्मेदारियों को दूसरी कंपनी से इंश्योर करवा रही है तो ऐसे बिजनेस को कहा जाता है सेड्स। तो ऑप्शन बी जो है ये आएगी इस क्वेश्चन में राइट आंसर। चलिए जो नेक्स्ट क्वेश्चन है ना इसमें पूछा गया है the scope of protection provided under the contract of insurance is dash. देखिए इस क्वेश्चन में कहा गया है कि जब हम insurance कॉन्ट्रैक्ट करवाते हैं तो उसमें ना जो प्रोटेक्शन प्रोवाइड की जाती है उसे क्या कहा जाएगा। ठीक है, ऑप्शन दी गई हैं condition, coverage, contribution and none. तो देखिए कितने क्वेश्चंस में हम पीछे पढ़ के आए हैं कि जो प्रोटेक्शन प्रोवाइड की जाती है insurance कॉन्ट्रैक्ट के अंडर उसे क्या कहा जाता है, कवर, क्योंकि कॉमनली हम insurance कवर भी बोल देते हैं, है ना। तो ऑप्शन बी आएगा इसमें राइट आंसर मीन्स कवरेज। तो क्या हो गया, scope of protection provided under the contract of insurance is, is coverage. Option B is the right answer. चलिए अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है कि medical expense insurance is also known as dash. देखिए जो मेडिकल एक्सपेंसेस प्रोवाइड करती है मींस ऐसी insurance जिसमें जो मेडिकल पे जो खर्चे हुए हैं उनको कवर किया जाता है, ऐसी insurance को आप क्या कहेंगे। मींस क्या हुआ कि हम बीमार हो गए, हमने ये insurance करवाई हुई थी और जो हमारा खर्चा आया है इलाज करवाने पे उसको जो हमें प्रोवाइड करेगी, उससे हमें प्रोटेक्शन प्रोवाइड करेगी, उसे क्या कहा जाएगा? Personal insurance, liability insurance, mediclaim and fidelity, है ना। तो देखिए अब तीनों ऑप्शंस या सॉरी चारों जो ऑप्शंस दी गई हैं इनमें आपको पता चल गया होगा कि मेडिकल एक्सपेंसेस insurance वाली कौन सी होगी। देखिए जो सबसे पहले आ गई पर्सनल insurance, अब ये तो हेल्थ मीन्स हेल्थ के लिए खर्चा नहीं प्रोवाइड करेगी ना, ना ही हेल्थ के लिए कवरेज प्रोवाइड करेगी। और जो लाइबिलिटी है ये पर्सनल लाइबिलिटी हो जाती है, ये बिजनेस से रिलेटेड होती है, है ना। इनमें क्या होता है, जो बिजनेस से रिलेटेड जिम्मेदारियां हैं उनको ये कवर देती है। फिर फिडिलिटी insurance भी इसके अंडर नहीं आएगी, पर जो मेडिक्लेम है ना वो मेडिकल एक्सपेंसेस को कवरेज प्रोवाइड करती है। तो मेडिक्लेम पॉलिसी कहेंगे कौन सी पॉलिसी को, जो कि मेडिकल एक्सपेंसेस insurance है, इसे मेडिक्लेम भी कहा जाता है। Option C is the right answer. चलिए अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें कहा गया है कि risk of individuals and the families are called under dash. अब देखिए किसी इंडिविजुअल या फिर उसकी फैमिलीज, है ना, कोई भी इंडिविजुअल्स हो गए, उनकी फैमिलीज होगी, उनको जो कवर किया जा रहा है किस प्रकार की insurance में कवर होएँगे वो। ऑप्शन है personal, property, liability and all. तो देखिए जब इंडिविजुअल उसकी फैमिली कवर हो रही है ना, तो ऐसी insurance को ना हम पर्सनल insurance की कैटेगरी में मानते हैं, क्योंकि देखिए प्रॉपर्टी तो ये नहीं है, लाइबिलिटी भी नहीं है, तो ये कौन सी आ जाएगी, पर्सनल insurance. तो option A is the right answer. Next question में पूछा गया है central office of L I C of India is located at dash. अब देखिए यहाँ पर पूछा गया है कि L I C of India का सेंट्रल ऑफिस कहाँ पर है। तो देखिए जो एल आई सी का सेंट्रल ऑफिस है ना वो है मुंबई में, ठीक है। ऑप्शन ए आएगी राइट आंसर। देखिए ये तो सिर्फ L I C of India का ही पूछा गया है, आपको और भी जो वेरियस कंपनीज हैं उनके बारे में भी पूछा जा सकता है, तो उसके लिए एक सेपरेट वीडियो मैंने बनाई हुई है, आप प्लेलिस्ट में जाकर चेक कर सकते हैं। चलिए अब नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है under dash insurance loss of profit policy is called as consequential loss policy. देखिए इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि आपको बताना है कि वो कौन सी insurance है जिसे कॉन्सिक्वेंशियल लॉस पॉलिसी भी कहा गया है। तो ऑप्शंस हैं मराइन, प्रॉपर्टी, फायर और लाइफ। तो देखिए जो फायर insurance रहती है इसे कॉन्सिक्वेंशियल लॉस पॉलिसी भी कहा जाता है, ठीक है। Option C is the right answer. Next question में पूछा गया है from the following which is not an example of fundamental risk. देखिए फंडामेंटल रिस्क का एग्जाम्पल क्या नहीं होगा जो नीचे ऑप्शंस दी गई हैं उनमें से।
तो सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि फंडामेंटल रिस्क होता क्या है। देखिए, फंडामेंटल रिस्क होता है ऐसा रिस्क जो कि सोसाइटी को अफेक्ट करे या फिर एक लार्ज पॉपुलेशन को अफेक्ट करता है ना, उसे फंडामेंटल रिस्क कहा जाता है। तो ऑप्शंस दी गई हैं वॉर, अनएम्प्लॉयमेंट, इन्फ्लेशन और बर्निंग ऑफ द हाउस। तो देखिए, क्वेश्चन में पूछा गया है कि कौन सा ऐसा एग्जाम्पल है जो फंडामेंटल रिस्क को रिप्रेजेंट नहीं कर रहा है। देखिए, अगर वॉर है, मीन्स युद्ध की स्थिति है, तो, तो एक सोसाइटी क्या पूरा देश या दो देश ही अफेक्ट हो जाते हैं। अनएम्प्लॉयमेंट भी सोसाइटी को अफेक्ट करती है, इन्फ्लेशन मतलब महँगाई, महँगाई भी पूरी सोसाइटी को अफेक्ट करती है। पर बर्निंग ऑफ अ हाउस, अगर एक घर जल जाता है तो उससे पूरी सोसाइटी अफेक्ट नहीं होती, इससे तो वो, वो घर या ज़्यादा से ज़्यादा जो आसपास के दो तीन घर हैं वो अफेक्ट होंगे, ठीक है ना। तो इसलिए फंडामेंटल रिस्क में जो नहीं आएगा वो ऑप्शन डी होगा, means burning of a house. चलिए, अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है कि dash is also termed as group risk. आपको बताना है कि कौन सा ऐसा रिस्क है जिसे ग्रुप रिस्क भी कहा गया है। ऑप्शंस हैं fundamental risk, static risk, property risk, liability risk. तो देखिए, अभी लास्ट क्वेश्चन में हमने किया, क्या कहेंगे ग्रुप रिस्क को? फंडामेंटल रिस्क कहेंगे, बिल्कुल सही, क्योंकि फंडामेंटल रिस्क ऐसा रिस्क है जो कि लार्ज ग्रुप ऑफ पीपल को अफेक्ट करता है, तो उसे फंडामेंटल रिस्क कहा जाएगा या फिर ग्रुप रिस्क भी कहा जाएगा, ठीक है। तो इसलिए इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है ना वो आ जाएगा ऑप्शन ए। चलिए, अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है final accounts of life insurance companies include. अब जो लाइफ insurance कंपनीज रहती हैं ना, उनका जो फाइनल अकाउंट होगा उसमें, अ, क्या इंक्लूड होगा, क्या कवर होगा, चेक करते हैं। ऑप्शंस दी गई हैं revenue account, profit and loss account, receipt and payment account and all of these. तो देखिए, जो फाइनल अकाउंट बनेगा उसमें रेवेन्यू भी आएगा, उसमें प्रॉफिट और लॉस भी आएगा, उसमें रिसीट और पेमेंट, ये सभी चीज़ें आएँगी ही आएँगी, है ना। तो इसलिए option D means all of these is the right answer of this question. तो, अ, ये डी ऑप्शन जो है ये सही ऑप्शन आ गई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है from the following which is a type of reserve in insurance business. देखिए अब ये जो क्वेश्चन है ना इसमें कहा गया है कि आपको बताना है कि जो insurance बिजनेस है ना उसमें रिजर्व क्या होगा, जो नीचे ऑप्शंस दी गई हैं। तो ऑप्शंस पहले पढ़ते हैं।
अनअर्नड प्रीमियम रिजर्व। देखिए अनअर्नड का मतलब क्या हो गया, ऐसा प्रीमियम जो आपने रिजर्व करके रख लिया है, अनअर्नड है। दूसरा हो गया अनएक्सपायर्ड रिस्क रिजर्व, ऐसा रिस्क का पैसा ये रिजर्व जो अनएक्सपायर्ड है। और आउटस्टैंडिंग क्लेम रिजर्व, ठीक है, जो अभी पड़ा हुआ है, क्लेम दिया नहीं गया है। तो देखिए ये तीनों ही है ना, जो अनअर्नड, अनएक्सपायर्ड और आउटस्टैंडिंग, ये तीनों ही जो रिजर्व हैं ये insurance बिजनेस में आ जाएंगे, ये तीनों ही इंक्लूड होंगे। तो all of above means option D जो है ये राइट आंसर आ जाएगा इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है current ratio measures the dash position of insurance policy. देखिए जो करंट रेशो होता है ना वो insurance पॉलिसी का कौन सी पोजीशन को दर्शाता है। ऑप्शंस हैं solvency, liquidity, profitability and activity. देखिए जो करंट रेशो है मतलब होता है कि ability of company, means company की एबिलिटी कि वो कितनी जल्दी अपने जो शॉर्ट टर्म ऑब्लिगेशंस हैं उनको पे कर सकती है। मींस उनके जो छोटे मोटे से ऑब्लिगेशंस हो गए या फिर डेप्ट्स वगैरह हो गए हैं ना, जो कर्जे वगैरह हैं, या और मींस शॉर्ट टर्म की जो उनकी ऑब्लिगेशंस हैं उनको कितनी जल्दी वो पे कर देती है ना, उसे करंट रेशो कहा जाता है। तो अब इन्होंने कहा है कि करंट रेशो अगर मेजर करना है ना तो वो किससे करेंगे, मीन्स वो सॉल्वेंसी से करेंगे, लिक्विडिटी से करेंगे, प्रॉफिटेबिलिटी से करेंगे या फिर एक्टिविटी से करेंगे। तो देखिए जो करंट रेशो है ना ये मेजर किया जाता है कंपनी की लिक्विडिटी से। मीन्स कंपनी जो है कितनी जल्दी, मीन्स कितनी लिक्विडिटी है वहाँ पे कि वो शॉर्ट टर्म अपने खर्चों को या फिर अपने जो कर्जे वगैरह लिए हुए हैं या जो और उनके शॉर्ट टर्म लाइबिलिटीज़ हैं उनको कितनी जल्दी पे कर देती है, उसे लिक्विडिटी वाली पोजीशन कहेंगे उसकी, ठीक है ना। तो इसलिए करंट रेशो को मेजर किया जाता है किसकी हेल्प से, लिक्विडिटी की हेल्प से। ऑप्शन बी जो है ये आएगा राइट आंसर। अब नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें आपको बताना है कि dash is also known as all risk policy. All risk policy को और क्या कहा जाता है? ऑप्शंस हैं comprehensive policy, excess policy, floating policy and adjustable policy. तो देखिए जो ऑल रिस्क पॉलिसी है ना इसे कॉम्प्रिहेंसिव पॉलिसी भी कहा जाता है, मीन्स सारे के सारे रिस्क को कवर करेगी ये, तो इसे कॉम्प्रिहेंसिव पॉलिसी कह दीजिए या फिर ऑल रिस्क पॉलिसी कह दीजिए। Option A is the right answer. Next question में पूछा गया है कि health insurance can be availed by people aged between dash and dash. Means जो हेल्थ insurance है ना ये कितनी एज के लोग जो हैं, मींस एज की लिमिट क्या है हेल्थ insurance पॉलिसी खरीदने के लिए। तो इसकी जो लिमिट होती है ना वो पाँच साल से पचहत्तर साल होएगी। तो ऑप्शन सी जो है वो राइट आंसर आएगा, फाइव हो गई मिनिमम और सेवेंटी फाइव हो गई मैक्सिमम एज। चलिए next question is a health insurance should be dash. आपको बताना है कि हेल्थ insurance जो है ये आ, क्या इसमें कंडीशंस होनी चाहिए या फिर जो भी नीचे ऑप्शंस दी गई हैं इनमें से कौन सी ऑप्शन राइट आएगी। Affordable, continuous, universal and all of above. तो देखिए जो हेल्थ insurance है ना ये अफोर्डेबल भी होनी चाहिए, किफ़ायती होनी चाहिए कि हर व्यक्ति जो है वो खरीद सके। कॉन्टीन्यूस भी होनी चाहिए कि हम इसे कॉन्टीन्यूसली आगे तक बढ़ा सकें। यूनिवर्सल होनी चाहिए, सभी के लिए होनी चाहिए ये, है ना। और ऑप्शन डी दी गई है ऑल ऑफ अबव। तो देखिए जो हेल्थ insurance है ना इसमें ये ए, बी और सी तीनों ही कंडीशंस जो हैं ये होनी चाहिए, ठीक है। तो इसलिए डी ऑप्शन जो है ये राइट आंसर आएगा। Now next question is from the following which is a character of life insurance service. अब देखिए जो लाइफ insurance सर्विसेज रहती हैं या फिर लाइफ insurance पॉलिसीज़ रहती हैं, आपको बताना है कि जो नीचे करेक्टर्स दिए गए हैं या फीचर्स दिए गए हैं वो कौन-कौन से फीचर इसमें आएंगे। तो ऑप्शंस हैं intangibility, heterogeneity, inseparability and all of above. तो देखिए जो लाइफ insurance रहती है ना उसके तो ये तीनों ही फीचर्स हैं। क्या क्या? सबसे पहले है इंटेंजिबिलिटी। देखिए इंटेंजिबल का मतलब होता है नॉन फिजिकल, क्योंकि जो हम insurance पॉलिसीज़ खरीदते हैं ये नॉन फिजिकल हैं, ये ऐसे प्रोडक्ट हैं जो हमें दिखाई नहीं देते हैं, ठीक है। इन्हें हम इंटेंजिबल या फिर नॉन टेंजिबल भी कहते हैं। तो इंटेंजिबिलिटी भी हो गया लाइफ insurance का एक तो फीचर, ठीक है। फिर दूसरा दिया गया है हेट्रोजेनिटी। हेट्रोजेनिटी का मतलब होता है कि जिसमें अलग-अलग तरह के पॉइंट्स इंक्लूड हों। देखिए जब हम लाइफ insurance खरीदते हैं तो उसमें बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो कवरेज प्रोवाइड की जाती है, अलग-अलग तरह के राइडर्स हमें अपनी ज़रूरत के हिसाब से मिल जाते हैं और अलग-अलग तरह की insurance पॉलिसी भी हमें अपनी ज़रूरत के हिसाब से मिल जाती हैं। तो हेट्रोजेनिटी भी इसका फीचर आ गया। और नेक्स्ट है इनसेपरेबिलिटी। इनसेपरेबिलिटी का मतलब होता है जिसे कि अलग ना किया जा सके। अब देखिए इसका मतलब है कि जो आपको, अ, फीचर्स दिए गए हैं या जो भी आपको कॉन्ट्रैक्ट में प्रोमिसेस किए जा-, गए हैं वो सारे के सारे आपको मिलेंगे, इनसेपरेबल होंगे वो। तो इसलिए इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर आएगा ना वो होगा ऑप्शन डी, क्योंकि ये तीनों ही मीन्स इंटेंजिबिलिटी, हेट्रोजेनिटी और इनसेपरेबिलिटी, ये तीनों ही लाइफ insurance के फीचर्स में आएंगे या करेक्टर्स में आएंगे। तो डी जो ऑप्शन है ये है इसका राइट आंसर। चलिए अब हम करेंगे, अ, नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि हमारी वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है। अब देखिए इसमें पूछा गया है L I C housing finance limited
was incorporated in dash. अब देखिए एल आई सी की एक और शाखा है जिसे कि L I C housing finance limited भी कहा जाता है। आपको बताना है कि उसकी स्थापना कब हुई। तो देखिए उसकी स्थापना हुई थी, अ, 1989 में, ठीक है। तो आपको याद रखना है L I C housing finance limited की स्थापना हुई थी 1989 में। तो ऑप्शन बी जो है वो आ गया right answer. Thanks for watching the video and best of luck.